2023 में बिहार बोर्ड से मैट्रिक की परीक्षा 14 फरवरी दिन गणित विषय की देने वाले हैं, वह प्रथम पाली हो या द्वितीय पाली हो, तो आपको ऐसा शानदार जबरदस्त आपको क्वेश्चन बताने वाले हैं जो आपको सीधे एग्जाम में पूछा जाता है और आपको पूछा ही जाएगा। और ये जो क्वेश्चन होगा वो पिछले कई वर्षों से जो बिहार बोर्ड बार बार क्वेश्चन पूछता है, आपको वही क्वेश्चन हम बताने वाले हैं और आपको एकदम आसान भाषा में समझाने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो समझिए कि आधी तैयारी तो केवल इस वीडियो के माध्यम से ही आपको पता चल जाएगी कि किस तरीके का क्वेश्चन और कौन कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू पूछा जाएगा। तो हो चुका आगाज रण का युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसकी संघर्ष जारी। अब सिक्का उछल चुका है मेरे प्यारे साथियों, अब हेड भी आपका होगा और टेल भी आपका होगा। जल्दी से फटाफट से शेयर कर दीजिए और कॉपी और कलम लेकर के बैठिए। जो आपको हम बताने वाले हैं क्वेश्चन, इसी आधार पे यही सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू पूछा जाएगा, ये मेरी पूरी गारंटी है। तो फटाफट से आप लोग कॉपी कलम लेकर के बैठिए और एक एक प्रश्न को आप नोट करते जाइए, या फिर इसका पीडीएफ भी आपको दे, दे, दे देते हैं जिससे कि दिक्कत नहीं होगी, और आप लोग इसका जवाब जरूर दीजिएगा अगर आपको पहले से पता होगा तो। चलिए सबसे पहले बात करते हैं पहले क्वेश्चन के, लेकिन उसके पहले लाइक और शेयर नहीं किया था जल्दी से कर दीजिए, और चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि परीक्षा के दिन भी आपको इतनी अद्भुत और जबरदस्त आपको क्वेश्चन देते हैं जो एकदम आप देखते हैं और जाकर के परीक्षा में करके चले आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है जो कि अपने आप में बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि यह प्रश्न 2021 में पूछा गया था। जब यह क्वेश्चन 2021 में पूछा गया था, समझिए कि यह क्वेश्चन आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, और यह कहीं लिख करके रख लीजिए कि mantu sir बोल रहे थे कि यह क्वेश्चन इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन संख्या अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या से आपके एग्जाम में क्वेश्चन 101% गारंटी है कि प्रथम पाली या द्वितीय पाली में क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। तो जल्दी से जवाब दे दीजिए, इसी प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेगा, और बताइए कि इसमें से कौन जो है अभाज्य संख्या है। सबसे पहले अभाज्य संख्या के बारे में आपको पता होनी चाहिए कि अभाज्य संख्या कहते किसे हैं। तो देखिए, वैसी संख्या जो स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से भाग नहीं लगता है, वैसी संख्या को हम लोग कहते हैं अभाज्य संख्या। इसमें से अगर हम गौर करते हैं तो ऑप्शन नंबर सी, आप लोग सभी लोग जवाब दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सी हो जाएगा कि तेरह। आखिर तेरह क्यों हो जाएगा इसके बारे में जानना आपके लिए काफी जरूरी है। तो तेरह इसलिए हो जाएगा क्योंकि एक और तेरह से ही यह विभाजित होगा, यानी कि यह भाग लगेगा, इसके अलावा किसी और संख्या से भाग नहीं लगेगा। तो कोई भी ऐसी दुनिया का संख्या हो जो एक और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं होती है, वैसी संख्या को हम लोग अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे सत्रह की बात करते हैं, सत्रह जो है वो भी जो है किससे किससे डिवाइड होगा, एक और सत्रह से ही होगा। अगर हम बात करते हैं तेईस की, तो तेईस जो है वह एक और तेईस से ही डिवाइड होगा, इसके अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं होगा। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिले तो आपको फटाफट से इस तरीके से आपको उसका जवाब दे देना है, आपको गलती नहीं होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए, बहुत ही अद्भुत प्रश्न है, और यह भी प्रश्न आपको बता दें कि 2021 में क्वेश्चन को पूछा गया था। सो, आपको इसका जवाब देना और समझना कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कौन कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है। चलिए अब सिक्का उछल चुका है मेरे प्यारे साथियों, अब हेड भी आपका होगा और टेल भी आपका होगा। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए और बी आभास संख्या है तो लसा ए बी का क्या होगा। आभास संख्या, आभास संख्या के बारे में अभी हमने आपको बताया, क्या बताया था आभास संख्या के बारे में हमने आपको बताया कि वैसी संख्या जो एक और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित ना हो, यानी कि ए जो है विभाजित होगा एक और स्वयं संख्या यानी ए से, बी विभाजित होगा एक और स्वयं संख्या बी से, इसी तरह विभाजित होगा, इसके अलावा किसी और संख्या से विभाजित होगा नहीं। बिल्कुल सर ऐसा ही होगा क्योंकि पहले ही आभास संख्या बता रहा है आपको, सारी मेथड आपको समझा रहे हैं अंतिम समय में, और यही समय अगर आप छोड़ के जाएंगे मैं गारंटी देता हूं कि आपको पछताना ही पड़ेगा, क्योंकि ये सारे देखिए ऐसा नहीं कि ए बी बी ए, ए का बी बी का सी, ऐसा नहीं कर रहे हैं, आपको समझा रहे हैं कि किस तरीके से ये क्वेश्चन बन रहा है। तो जब ये आभास संख्या कहता है तो आभास संख्या कहने का मतलब बस यही होता है कि एक और स्वयं के अलावा से वो विभाजित हो। तो इसका आपको कह रहा है कि लसा, तो यहां पे अगर एलसीएम की हम बात करते हैं तो एलसीएम वही न होता है जो दोनों में क्या हो, जो नहीं मिलता उसको भी मल्टीप्लाई हम लोग कर देते हैं और जो मिलता है उसको भी। तो एक मिल रहा है तो एक इंटू ए गुणे बी, अर्थात आप कह सकते हैं ए गुणे बी अच्छा है ए बी। आप डायरेक्ट जानते होंगे, हमको पता है, आप डायरेक्ट डायरेक्ट जानते हैं कि इसका आंसर होता है ए इंटू बी अच्छा है ए बी, जानते हैं ना। लेकिन कैसे होता है इसके बारे में अभी आपने जाना, क्योंकि जब आपको एलसीएम निकालना होता है तो जो संख्या दोनों में मिलता है उसको लिखते हैं, उसके साथ जो संख्या नहीं मिलता है उसको भी लिख करके हम लोग गुणा करते हैं और तब जाकर के हम लोग को वह संख्या प्राप्त हो जाती है, यानी कि एलसीएम प्राप्त हो जाती है। तो आपको इस तरीके से ये आंसर ए बी ही होगा, और ऐसे आप याद करके भी रखे हुए थे कि इसका आंसर ए बी ही होगा। तो इस तरीके से आपने समझा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब दिए, बहुत ही अद्भुत प्रश्न है और यह भी प्रश्न आपको 2021 में पूछा गया था। प्रथम पाली द्वितीय पाली कहीं पर भी आप परीक्षा देने वाले हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए। और आज का क्लास जो अंतिम घड़ी का समय है, जो अंतिम समय आपको पता है कि हमें अंतिम समय के लिए जाना जाता है, क्यों? क्योंकि आपको अंतिम समय में इसलिए आपको हम हमें जाना जाता है क्योंकि वो सारे क्वेश्चन बताते हैं अंतिम समय में जो आपके सीधे एग्जाम में पूछा जाता है। ये कई वर्षों से क्वेश्चन आपको यहाँ पे लिया गया है जो बार बार इस आधार पे क्वेश्चन पूछ रहा है। अगला जवाब दीजिए कि संख्या दो दशमलव एक तीन एक एक तीन एक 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 तीन एक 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 तीन डॉट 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 है, ये क्या है, ये कौन सा संख्या है, ये बताना आपको। और एक सौ एक परसेंट गारंटी है कि अब क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा इस तरीके का। भले ही कभी कभी ऐसा हो सकता है कि केवल अंक बदल दे, लेकिन तरीका तौर तरीका सारा एक ही रहेगा। तो इसका मतलब हो गया कि आपको जो हम बता रहे हैं, जो बातों को कह रहे हैं, उसको समझना है, सुनना है और उसे नोट करते रहना है। आप एक जगह शांत जगह बैठ जाइए और वीडियो को कंप्लीट देखिए, नोट करते रहिए जो पॉइंट आपको नहीं आ रहा है। और इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको दे देते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में कैसे जुड़ना है ये भी हम आपको बतला देते हैं। तो कह रहा है कि जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आए तो देख रहे हैं कि ये पॉइंट के बाद क्या आ रहा है, ये ये पॉइंट के बाद एक ही संख्या दिख रहा है कि हाँ बार बार ऐसा ही आएगा और पॉइंट में अनंत तक जा रहा है, यानी कि इसे हम लोग पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो जब भी संख्या को पी बटे क्यू के रूप में नहीं, क्यू के रूप में नहीं लिखेंगे तो वैसी संख्या हम लोग हो जाएगा अपरिमित संख्या। कैसी संख्या?
अपरिमेय संख्या। तो यानी कि इसका जवाब क्या हो जाएगा, हम लोग हो जाएगा अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी नंबर। भले ही थोड़ा सा ज्यादा समय आपका हम लेंगे, लेकिन आपको ऐसे अजब तरीके से, गजब तरीके से आपको बता देंगे जिससे कि आपको दिक्कत नहीं होगा, और कहीं से भी क्वेश्चन उठाएगा आपके एग्जाम में तो कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि सआभास संख्याओं का मसा कितना होता है। ये 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था। हमने आपको बताया था कि इस तरीके का जैसे ही क्वेश्चन आएगा आप लोग फटाफट से याद कर लीजिए कि सआभास संख्या का मसा एक होता है। कितना होता है? एक होता है। अब यानी कि एक कहां पे दिया गया है, तो बी नंबर दिया गया, आपको बी नंबर पे गोला लगा करके चले आनी है, कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका बिल्कुल राइट जवाब हो जाएगा। अगले हम प्रश्न की बात करते हैं, बिल्कुल राइट क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, और इस तरीके का क्वेश्चन आप पढ़े भी हैं। हालांकि आपको यहां पे कह रहा है क्वेश्चन कि यदि m एक धनात्मक पूर्णांक है तो धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप क्या होगा, और ये क्वेश्चन 2021 में भी संकेत कर रहा है कि हमने पूछा था। अब यहां पे m के जगह आपने q पढ़ा था, कहिए नहीं कहिए, बिल्कुल पढ़े थे आपने, six q plus one, six q plus three, six q plus five पढ़े थे ना कि यह एक धनात्मक विषम पूर्णांक है, ये पढ़े थे ना। तो केवल यहाँ पे सिक्स क्यू प्लस वन के जगह पे यहाँ पे फोर एम प्लस वन हो गया, क्योंकि क्यू के जगह एम दे दिया है, तो बस आपका हो गया फोर एम प्लस वन। कहां पे ऑप्शन है, तो सर ऑप्शन नंबर सी में है। आपका पहले ही चैप्टर से ये क्वेश्चन होगा कि six q plus one, six q plus three, six q plus five, बताइए कि यह एक धनात्मक विषम पूर्णांक है। ये क्वेश्चन था ना, बिल्कुल था। तो उसी आधार पे बिहार बोर्ड ने थोड़ा सा चेंजिंग किया और क्यू के जगह एम रख दिया, और एम रख दिया और ऑप्शन में क्या किया, सिक्स के जगह फोर दे दिया। अब बोला कि बताओ इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा फोर एम प्लस वन, तो ये आपका राइट जवाब हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। और अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वह इसमें सभी बच्चे गलती कर देते हैं। गलती कुछ यूं कर देते हैं कि क्वेश्चन देखने से बड़ा सिंपल दिखता है और क्वेश्चन बार बार बिहार बोर्ड के द्वारा दोहराया जाता है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि p into x बराबर है q into x into g into x और p into x का घात जो है वह छह है और g into x का घात दो है, तो कह रहा है कि p into x बटे g into x बराबर क्या होगा। अब बच्चे गलती कहां करते हैं उसको पहले समझिए और इसका जवाब बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। सबसे पहले तो बोला हमने कि चैनल आपको सिक्का उछल चुका है, हेड भी आपका होगा और टेल भी आपका होगा। परीक्षा के बॉर्डर पे परीक्षा देने जाइएगा, दो बातें होगी, या तो आप जीतिएगा नहीं तो आप सीखिएगा, हार के आप आ नहीं सकते हैं। चलिए तो यहां पे आपको कह रहा है ध्यान से, बच्चे गलती क्या करते हैं सबसे पहले, ये जैसे ही पी इंटू एक्स बटा जी इंटू एक्स देता है तो बच्चे क्या करते हैं, छह बटा भाग देते हैं दो से और कह देते हैं तीन दूनी छह, आंसर आ गया तीन। ये गलत है, ये जवाब नहीं होगा क्योंकि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन कहा रहा है कि p into x का घात सिक्स है, ध्यान समझिएगा, p into x का घात सिक्स है यानी कि x का पावर सिक्स है, घात सिक्स है, साथ ही साथ कह रहा है कि जी इंटू एक्स का घात दो है, न कि घात जी इंटू एक्स का मान दिया है, ये घात दिया है यानी कि पावर दिया है। और गलती यहीं पे होती है कि आप क्वेश्चन को एक बार ही पढ़ते हैं, आपको जब तक क्वेश्चन समझ में नहीं आया तब तक आपको क्वेश्चन को पढ़ते रहना है। एक बार नहीं होता है, दो बार नहीं होता है, तीन बार नहीं होता है, चार बार नहीं होता है, पांच बार पढ़िए, लेकिन क्वेश्चन को बेहतर पढ़िए। क्वेश्चन को पढ़िएगा तभी उसका आंसर निकल के आएगा। तो यहां पे पावर दिया गया है, ना कि इसका मान दिया है। तो x का पावर सिक्स और जी इंटू एक्स का घात दिया है, यानी कि x का पावर दिया है कितना, दो दिया है। तो बचपन में आप लोग एक सूत्र पढ़े होंगे कि अगर x का पावर m बटे x का पावर n दिया गया रहता है तो x का पावर m माइनस एन होता है। क्लियर पढ़े है ना? यानी कि जो ये ऊपर वाला पावर है उसमें से नीचे वाला पावर का मान घटा दिया जाता है, बस आपका आंसर आ जाता है। यानी कि हम लोग का आंसर क्या आ जाएगा, x का पावर सिक्स माइनस एक्स, ये आपका टू, यानी कि सिक्स में से दो घटा देंगे तो हम लोग हो जाएगा x का पावर फोर। यानी कि यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा हम सभी का, यहाँ पे p इंटू एक्स बटे g इंटू एक्स का जो घात आएगा वो कितना आएगा, चार आएगा। कितना आएगा, चार, यानी कि फोर आएगा। फोर कहाँ पे है सर, ऑप्शन नंबर ए में है। आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह सही हो जाएगा। तो पूरा मेथड समझिए कि आपको जो क्वेश्चन दिया जा रहा है वो किस आधार पे किस तरीके से बनेगा। हो सकता है कभी कभी इसका अंक चेंज कर दे और हमको हम आपको केवल यही बता दे कि इसका आंसर चार होगा और पता चले कि यहाँ पे अंक चेंज कर दिया है, तब आपको मेथड पता नहीं रहेगा, फिर आप गलती कर देंगे। तो इसलिए आप समझिए कि क्या तरीका होता है, और आपको तो हम आसान भाषा में बता रहे हैं, ठीक बा। चले के अब हमनी के बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर और देखते हैं हमनी के अगला क्वेश्चन का कह रहल बाटे। फटाफट से पहले तो वीडियो को लाइक कर दा, चैनल पे पहली बार आइल बड़ा तो सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आगे से वीडियो मिला करी, और ना तो वीडियो छूट जाई और फिर दिक्कत हो जाई। और सारा वीडियो के लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिले बानी, फटाफट से वो लिंक पर क्लिक करके और पूरा वीडियो का कंप्लीट देख लेवे के बाटे। और यही मानी कि इसी तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की और देखते हैं कि हम लोग का क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए। कोशिश कीजिए सभी प्रश्नों का उत्तर जवाब मतलब उसका जवाब दे, भले ही आपसे नहीं हो पाता आप सॉल्व करके बनाते रहिए, नहीं हो पाता है तो आप गेस कीजिए कि हाँ हो सकता है, ये हो सकता है, ऐसा होता है, अनुमान भी लगाइए, क्योंकि जब अनुमान लगाइएगा और जब आपको बताएंगे तो अगर कहीं गलती हो जाएगा तो आप सीख जाएंगे, लेकिन अगर आप घमंडे फूलेंगे कि नहीं हमको तो पता है सारी चीजें, तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो आपको कभी भी अपने आप को ज्यादा मजबूत नहीं देखना जाना चाहिए, कभी भी ये नहीं कहना चाहिए कि हमको ये आता है। ये सबसे बड़ी इंसान में कमी होती है जो आता है। अगर कोई इंसान कहता है कि नहीं ये चीज नहीं हो सकती है तो उस पर आपको थोड़ा सा डिस्कस करना चाहिए कि हाँ हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं बोलना चाहिए यही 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 होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर इंसान से गलती हो सकती है और हर इंसान देखिए कभी कभी आंख से देखा हुआ चीज भी धोखा खा जाता है, ऐसा होता है ना। तो आप लोग को देखिए विश्वास आप लोग को तो रखना है कि आप जो है वह सही है, लेकिन फिर भी अगर कोई दूसरा कहता है या फिर कुछ है तो उसको एक, एक जगह बैठ करके सोचिए, जानिए, परखिए कि क्या कुछ कह रहा है। जैसे कि अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और इसका जवाब देने की कोशिश कीजिए आप लोग, इसका जवाब क्या होगा।
कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय नहीं है। अब क्वेश्चन इसी आधार पे पूछता है, अपरिमेय नहीं है। अब कोई बच्चा क्या करेगा, जल्दी के चक्कर में पड़ेगा कौन अपरिमेय है और नहीं को हटा देगा। कई बार ऐसे होता है बच्चों के साथ कि नहीं को नहीं पढ़ते हैं, मतलब कि उसको छोड़ देते हैं, ऐसे पढ़ देते हैं कौन अपरिमेय है। अब बाद में लगता है ऑप्शन ढूंढने तो देखते हैं क्या होता है, सारा का सारा दिखता है एक ही जैसा, अब उनको पता ही नहीं चलता है। तो क्वेश्चन को बोले हमने कि जब भी एग्जाम हॉल में जाएं तो आप एक क्वेश्चन को दो तीन बार जरूर पढ़ें, जिससे कि आपको अंदाजा लगे कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, और क्वेश्चन को आराम आराम से पढ़े, ऐसा नहीं कि जल्दी में पढ़ दे कुछ भी, तो ऐसा गलती नहीं करना आपको। क्लियर हो गया। कर अपरिमेय नहीं है यानी कि वह कौन संख्या जो परिमेय होनी चाहिए। तो यहां से हम देखेंगे तो पाई हम लोग का क्या है, अपरिमेय है, ये ऑप्शन गलत हो गया। रूट सात को हम रूट से बाहर नहीं कर सकते, ये अपरिमेय हो गया, यानी कि जिसमें संख्या को रूट से बाहर नहीं करेंगे ना वही हम लोग का अपरिमेय हो जाएगा, ठीक ना। चलिए अगला जो ऑप्शन बा कह रहा कि रूट टू बटे रूट फाइव, जो जो रूट टू बटे एकरो के हमनी के बाहर नहीं सकल जा सकता और रूट फाइव बाई एकरो के बाहर नहीं कल जा सकता, यानी कि जब रूट से बाहर ना हुई ये सारा का सारा क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। हमने को छांटना है कौन परिमेय है, तो ऑप्शन देखिए डी नंबर, डी नंबर में जो क्वेश्चन दिहल गइल बाटे और क्वेश्चन तीन चार बार पूछल गइल बा, हालांकि एजी 2021 में दर्शावल गइल बाटे, लेकिन ई क्वेश्चन एग्जाम में तीन चार बार पूछल गइल बा। थ्री रूट पचहत्तर बट्टे रूट का अड़तालीस, ये आपका एक परिमेय संख्या है, जब इसे तोड़िएगा तो आसानी से ये परिमेय संख्या के रूप में यानी कि रूट से बाहर हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए तो यानी कि ऑप्शन आपका डी होगा। अगले प्रश्न की बात करें, चलिए तो हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन के। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन बाटे और इस जन क्वेश्चन बाटे, ई क्वेश्चन या तो ऑब्जेक्टिव में तो पूछा जाइए, अगर ऑब्जेक्टिव में नहीं के आवत तो हो सकता कि सब्जेक्टिव में क्वेश्चन जरूर आई, यानी कि लघुत्तरीय दीर्घोत्तरीय में क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता, कैसे कि क्वेश्चन अपने आप में बहुत ज्यादा खास बाटे, ठीक ना। चलिए बात करते हैं तो कह रहा है क्वेश्चन यदि दो संख्याओं का गुणनफल अगर इक्कीस सौ छियासठ है तो उनका मसा अगर उन्नीस है तो उनका लसा ज्ञात कीजिए, यानी कि एलसीएम ज्ञात कीजिए। अगर उसका एचसीएफ दे दिया है तो एलसीएम ज्ञात कीजिए। और दो संख्याओं का गुणनफल हम लोग को दिया गया है तो हम सभी जानते हैं, हमने क्या जानता नहीं कि दोनों संख्याओं का जो गुणनफल होता है ना, एक रूल होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल संख्याओं का गुणनफल गुणनफल बराबर होता है एचसीएफ गुणे एलसीएम, यही होता है ना, क्लियर, यही होता है। तो अगर यहां से हम लोग का दोनों संख्या दे दिया गया है तो दोनों संख्या का गुणनफल दिया है यानी कि इक्कीस सौ छियासठ दिया है और बराबर यहां पे एचसीएफ का मान दे दिया है उन्नीस और एलसीएम निकालना है, इसके बदले मान लेते हैं हम लोग x इंटू एक्स। तो जब इंटू एक्स मान लिए तो x बराबर क्या हो गया इक्कीस सौ छियासठ, अब बट्टे ये उन्नीस क्या हो जाएगा, भाग में चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, ये हो जाएगा नीचे उन्नीस। अब इसको कटा, उन्नीस एक कम उन्नीस और उन्नीस का उन्नीस और चार, उन्नीस चौका, हाँ एक सौ चौदह, क्या होगा एक सौ चौदह, 114 कहां पे दिया गया है? तो सर ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। जब इसे कटाइएगा इक्कीस सौ छियासठ को 19 से जब भाग दीजिएगा, उन्नीस से भाग दो बटे, तो ये आ जाइए आंसर हमने के 114। तो 114 आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। क्लियर है? तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। यानी कहे का मतलब ही बटे, अगर अब एजी कोनो भी अंक चेंज करके दी तो कुछ नहीं करेगा, ध्यान दो बटे एगो पॉइंट याद करेगा भाई, एक नंबर आपके एग्जाम में आ जाएगा, यानी कि 100 नंबर के पेपर में एगो नंबर समझा कि छप गई, ठीक ना। देखा अगर दोनों संख्या के गुणनफल दिहल गई होगी और उनमें से अगर मसा दिहल गई हुई तो लसा पूछी, यानी कि एचसीएफ दिया गया होगा तो एलसीएम पूछेगा। तो बस कुछ नहीं करना है, इसको दो संख्या के गुणनफल में से भाग दे देना है और जितना भी संख्या आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। अगर हो सकता है कि यहाँ पे मसा पूछे और लसा का मान दिया गया हो, तब क्या होगा? तब भी वही क्रिया होगा कि दोनों संख्या में तब एलसीएम से जो भी मान दिया गया होगा वो भाग दे दीजिएगा तो मसा निकल जाएगा, लेकिन मसा दिया गया हो तो लसा निकाल लीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोग को क्वेश्चन को बनाना है, समझ में आया? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन हमने के कह रहा बा उ क्वेश्चन बा कि यदि ए बराबर दिया गया है तेईस गुणे तीन गुणे पांच और बी बराबर दिया गया है चौबीस गुणे पांच गुणे सात, तब ए लस ए बी का क्या होगा? और ये क्वेश्चन भी 2021 में पूछल गया है। अब ए जी भी हमने के लसा बताओ बटे, यानी कि एलसीएम ही बताओ बा। अब हमने के ए का जो वैल्यू दिले बटे वो ए बराबर दिया है तेईस गुणे तीन गुणे पांच, का दिले बा? तेईस गुणे तीन गुणे पांच दिले बटे। अब हमने के बी के मान का दिले बा? बी के मान दिले बा चौबीस। तो हमने के देखनी है सा ऑप्शन नंबर ए, ए का मान में तो तेईस दिया है, तेईस का और कोई गुणखंड नहीं हो सकता है, तीन का भी गुणखंड ज्यादा नहीं निकल सकता है, पांच का भी नहीं निकला है, तो इसको हमने ऐसा ही रख दिया। लेकिन ऑप्शन नंबर ए बी नंबर में कहा बी का मान में चौबीस, तो चौबीस यानी ट्वेंटी फोर है, तो ट्वेंटी फोर को आप क्या लिख सकते हो? लिख सकते हैं ना, दो से कटेगा बारह दूनी चौबीस, दो कटे कटेगा छः, छः दूनी बारह, दो से कटेगा तीन दूनी छः और तीन एक तीन, ठीक ना। यानी कि आप चौबीस के बदले लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, यानी दो दूनी चार दूनी आठ और आठ तरीका चौबीस। हमने आपको चौबीस के बदले लिख लिया इंटू, अब हम लिख दिए फाइव और इंटू सेवन जो दिया गया उसको हमने लिख दिया। बस ये सिंपल काम प्रोसेस कर लीजिएगा। अगर चौबीस का चौबीस अगर आप उतार करके रख देते तो आंसर आपका कभी नहीं आता, ये गारंटी है। और यही चीज का आप ये यही माइंड चेक करने के लिए तो एग्जाम में ये सब क्वेश्चन दिया जाता है। देखो यहां पे वैसा वैसा अंक रखा गया है जिसको आप तोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन यहां पे एक ऐसा अंक रख दिया गया है जिसको आप तोड़ सकते हैं, यानी कि उसको अलग अलग गुणखंड निकाल सकते हैं। तो पहले निकाल करके लिख लीजिए, क्लियर हो गया। अब इसमें से कह रहा है कि लसा बताइए, यानी कि आपको ए बी का एलसीएम ज्ञात करना है। अब एलसीएम कौन होता है, तो आप सभी जानते हैं एलसीएम में जो मैच करता है वो और जो नहीं मैच करता वो, सबको एक साथ गुणा कर दो। तो देखो यहाँ पे, यहां पे हम लोग का तीन मैच कर रहा है, यहां पे भी तीन है, तीन लिख लेते हैं। पांच मैच कर रहा है, पांच लिख लेते हैं।
यहां पे। अब उसके बाद से जितना भी संख्या नहीं मैच कर रहा है सबको लिख लो। इसको दो दूनी चार, चार दूनी आठ कर लेते हैं, आठ लिख लेते हैं, और इंटू यहाँ पे सेवन लिख लेते हैं, और इंटू यहाँ पे ट्वेंटी थ्री लिख लेते हैं, बस हो गया। अब सबको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह में आठ से गुणा कर दो, फिर सात से, फिर तेईस से। जब आप गुणा कीजिएगा तो आपका निकल के आएगा उन्नीस हजार तीन सौ बीस। कितना आएगा सर? उन्नीस हजार तीन सौ बीस निकल के आएगा, और यही आपका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखिए डी नंबर में दिया गया है। क्या दिया गया है? तो सर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। तो हमने बोला कि आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो आपको आगे से दिक्कत होगी, समस्या होगी, आपको सारी चीजें समझ में नहीं आएगी। क्लियर? और आगे से जो भी आपको क्लास हम दें ताकि आपको वो क्लास जो है कंटिन्यू आपको मिला करे। क्लियर हो गया? अब चलिए, और अगला नंबर जो क्वेश्चन कर रहा बा, ई सबसे शानदार क्वेश्चन बा, और ई जो क्वेश्चन बा ई कई बार पूछल गई बटे एग्जाम में, और बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। कह कुछ यूं रहा है कि 144 के अभाज्य गुणखंड में दो का घातांक क्या है। यानी कहे का मतलब ये बटे कि हमने कि 144 के गुणखंड निकाले के बटे, और 144 के गुणखंड निकाल करके हमने के चेक करे के बा कि में दो के घातांक यानी कि दो के पावर क बेर बा, यानी कि दो कितना बार आया है। बस सिंपल कहने का मतलब इसका यही है। तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं 144, क्लियर, यहीं पे लिखते हैं 144 लिखी। अब इसका हम लोग क्या किए, गुणखंड निकालना शुरू किए। जब इसे हम दो से कटाएंगे तो यहाँ पे सात दूनी चौदह, दो दूनी चार बहत्तर, दो से करेंगे तो छत्तीस दूनी बहत्तर, दो से करेंगे तो अट्ठारह दूनी छत्तीस, दो से करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, फिर अब कटेगा ये तीन से तीन तरीका नौ, और तीन से फिर डिवाइड होगा तीन एकम तीन। अब कहा था कि इसका दो का घातांक यानी कि दो कितना बार आया है, तो गिनो काउंट करो तो एक दो तीन और चार, यानी कि दो का पावर चार बार, यानी कि इसका आंसर हो गया चार। कहां पे दिया है? तो देखो ऑप्शन नंबर सी में दिया है। तो देखो इस आधार पे और इस तरीके का क्वेश्चन एक एग्जाम में पूछा जाता है, तो टेंशन तो नहीं खेले के है, बिल्कुल नहीं खेले हुए टेंशन, क्योंकि जब आपके हम कदम से कदम मिला करके चल रहे हैं, जब आपके साथ हम खड़े हैं, तो पूरी जी जान लगा दीजिए और मेहनत करके पूरा रिकॉर्ड तोड़ दीजिए। चलिए अगले प्रश्न की हम बात करते हैं और देखते हैं कि अगला प्रश्न हम सभी का क्या कह रहा है। अगला प्रश्न हम सभी का ग्यारह नंबर प्रश्न है। थोड़ा सा हम समय वीडियो में ज्यादा लग सकता है, लेकिन इसको आपको ये होता है ना कि आपको उतावलापन नहीं होना है, आपको भगना नहीं है, क्योंकि जो बातें हम कह रहे हैं वो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से ही कर रहे हैं। नहीं तो हमको भी मन करता है अभी दस क्वेश्चन बताएं, आपके सौ को क्वेश्चन बता दिए होते हैं हम, ए का बी, बी का सी, डी का डी, ऐसा करने से कुछ होगा फायदा नहीं, आप गड़बड़ कर देंगे। ये काम होता है और सब्जेक्ट में, लेकिन मैथ में, गणित में नहीं। और यही ये सब्जेक्ट है जो आपको रिजल्ट में एकदम एकदम उछाला देगा। मैथ में जिसका भी अगर नब्बे नंबर आया, समझो कि उसका नंबर चार, साढ़े चार सौ, चार सौ नंबर रखा हुआ है ऐसे।
लेकिन मैथ में कम नंबर आया सारा विषय लेकर के ले डूबेगा ही। तो मैथ सबसे महत्वपूर्ण है और आपको पता होनी चाहिए मेरे चैनल पे सबसे पसंदीदा किया जाने वाला सब्जेक्ट मैथ ही है। सबसे ज्यादा मैथ बच्चे मेरे ही चैनल से देखते हैं और एग्जाम के समय में तो लगभग 17 लाख 16 लाख बच्चे जो है 48 घंटा 24 घंटा के अंदर में देखते हैं और जाकर के एग्जाम देते हैं। एक एक बच्चे दो दो बार, पांच पांच बार, दस दस बार देखते हैं और जाते हैं अंतिम समय में दे करके परीक्षा को दे करके चले आते हैं। इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और अंतिम समय में आपको एक पूरा फाइनल रिवीजन हम क्लास देते हैं। 4 घंटा 5 घंटा का क्लास चलता है, बस मात्र उतना क्लास देखोगे, एग्जाम में करके चले आओगे, एकदम मजा आ जाता है आप लोग को। क्लियर? तो अभी तो आपको सारी चीजें पढ़ना है, आपको सब चीज बता रहा है, फिर आपको अंतिम में भी ये आपको सारी चीजें देते हैं परीक्षा के दिन भी। क्लियर? चलिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। अब देखो यहाँ पे अपरिमेय संख्या पूछा है, यानी अपरिमेय संख्या कहे का मतलब हो गई कि जामना के हमने के पी बटा क्यू के रूप में का कल जा सके, पी बटा क्यू के रूप में हमने के नहीं लिखा जा सका, तो वैसी संख्या। तो ध्यान से देखेंगे, अगर यहां से हम ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है रूट का 17। अब बताओ रूट के 17 के हमने के का बाहर कल जा सकता है रूट से ना, तो जब भी बाहर ना कल जाए यानी क्या करें हमने ये पी बटा क्यू के रूप में नहीं से लिखा जा सका। तो जब क्या करें कि पी बटा क्यू क्यू के रूप में हम लोग नहीं लिख सकते हैं, सो इसीलिए तो यह आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल। तो ये ए नंबर जो होगा वो आपका सही और बिल्कुल जवाब हो जाएगा, इसमें कहीं पे भी सोचने और समझने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर? चलिए, क्योंकि अगर 100 देखते हैं 100 को बाहर कर देते 10 आता, 4 है 4 को बाहर कर देते 2 आता, 16 है 16 को बाहर करते 4 आता, और नीचे 25 है 25 को बाहर करते तो क्या आता, रूट से 5 आता। तो 4 बट्टा ये आपका क्या होता, 5 हो जाता, फिर ये सारा का सारा परिमेय हो जाता, लेकिन यही आपका परिमेय नहीं है, यानी कि ये अपरिमेय संख्या है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन हम सभी क्या कह रहा है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा अभाज्य संख्या है, जो कि 2021 में क्वेश्चन पूछा था। फिर अभाज्य संख्या के बारे में बोल दिया कि अभाज्य संख्या कौन है। तो देखो अभाज्य संख्या वैसी संख्या होती है जो स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं होती है, यानी कि स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से भाग नहीं लगती है। ध्यान दो यहाँ पे कौन संख्या है, तो सर ऑप्शन नंबर देखिए सी नंबर में, सी नंबर में दिया गया है 41, और 40 जो 1 है वो 41 एक और 41 से ही डिवाइड होगा, ये कटेगा, इसके अलावा कोनो और संख्या से ना भाग लगी। तो जब ये तरीके के ऑप्शन रही तो आपको फटाफट से टिक कर देना है। ऑप्शन क्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। चले क्या बात करते हैं हमने क्या अगला क्वेश्चन के। अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है, देखो ये, ये क्वेश्चन 2021 में और 20 में दोनों बार क्वेश्चन पूछा है। इसका मतलब है किस आधार पे क्वेश्चन, और यह क्वेश्चन जरूर आएगा आपके एग्जाम में। सो इसका आंसर क्या होगा, कैसे बनाइएगा, ध्यान दीजिएगा आखिर क्वेश्चन क्या कह रहा है, और जल्दी से पता है तो कमेंट करके जवाब दीजिए। कह रहे कि दो लगातार संख्याओं का मसा है, दो गो लगातार संख्या है, जैसे कि 3 और 4, 4 और 5, 6 और 7, 8 और 9 के एकर जोन बा मसा क्या होला, यानी कि एचसीएफ क्या होता है। आइए निकाल के भी चेक कर सकते हैं।
तो अगर हमने की बात करते हैं सन तीन और चार के, तीन और चार, ठीक ना, इसको अभाज्य गुणखंड से ही हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे। क्लियर है, तीन और यहाँ पे चार हमने लिखा, ये एक और तीन इसका अभाज्य गुणखंड होगा, इसका होगा एक और दो और की क्या होगा, फिर से दो होगा, ये एक इंटू कितना होगा, दो होगा, और फिर इसका दो होगा, तभी जाएगा होगा ना, बिल्कुल। अब इसमें कहा रहा है कि सर इसका मसा क्या होगा, तो देखो जो मिलता है, जो मैच करता है वो एचसीएफ होता है, एक ही मैच कर रहा है, यानी कि इसका एचसीएफ जो हो जाएगा हम सभी का वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर, वन हो जाएगा। क्लियर। यहाँ पे देखो चार है, चार को दो से कटाएगा क्या होगा, दो दूनी चार, फिर दो से कटाएगा दो एकम दो, यही होता है ना। क्लियर। तो वही लिखिए वन इंटू वन कामा दो कामा दो, यही होता है। क्लियर। अगर इस तरीके से आपको नहीं बनाना है, ये अभाज्य गुणखंड आपको नहीं पता होती है, तब आपको क्या करना है, बस कह रहा है कि दो लगातार संख्या, तो तीन और चार के भाग के भाग विधि से बना दा, तो तीन एकम तीन कट जाए वन, फिर तीन से बोलेगा तीन तिया एक तिया तीन, ये कट जाएगा, यानी एचसीएफ कितना हो गई, एक, कहा गई एक, यानी कि जब यहाँ पे हम लोग का एचसीएम बार बार चेक कर रहे हैं तो एक ही आ रहा है, इसका मतलब है क्या कि दो वो लगातार संख्या का जो एचसीएफ होता है वो वन होता है। और आप मन करें तो इसको याद भी कर सकते हैं, और नहीं तो आप समझ गए हैं तो आप, आपको कहीं दिक्कत होगा नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे डी नंबर होगा। क्लियर। चलिए अगला जो प्रश्न बाटे वो प्रश्न हमने क्या कह रहा बा, बहुत ही शानदार प्रश्न बा। कहा था कि निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या है, जो कि 2021 में क्वेश्चन को छप गया था। परिमेय संख्या, परिमेय संख्या पूछ रहा बा, तो परिमेय संख्या का मतलब होगा कि वैसी संख्या जिसे हम लोग या तो रूट से बाहर कर दे, नहीं तो उसे हम लोग पी बटा क्यू के रूप में लिखे, तो रूट से बाहर करेंगे जिसे ही पी बटा क्यू के रूप में हम लोग लिखेंगे, तो यहां से देखोगे कि रूट से हम लोग किसे बाहर कर सकते हैं। तो अगर हम ऑप्शन नंबर चेक करें ए की, ए की ही बात करते हैं, तो देखो ध्यान से, कह रहा है रूट वन बटे रूट का 144। बताओ रूट वन का वर्गमूल, यानी कि जब इसको रूट से बाहर करिएगा रूट वन को तो होगा वन बटे 144 को बाहर कीजिए कितना होगा, बारह बारह एक सौ चौवालीस होता है, यानी कि बारह, यानी कि वन बट्टे बारह, यानी कि यह हम लोग पी बटे क्यू के रूप में लिख दिया, और जहां पी और क्यू पूर्णांक है और क्यू बराबर नहीं है जीरो। क्लियर। तो ये हम लोग का हो जाएगा परिमेय संख्या, और यही चीज पूछ रहा था। क्लियर हो गया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन हम सभी का क्या कह रहा है। तो अगला नंबर जो प्रश्न बा हमने किया वो कह रहा बा कि किसी पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक सम पूर्णांक का रूप क्या होता है। बाबू प्रत्येक पूर्णांक पी खाती अगर सम पूर्णांक के बात कही जाओ तो सम पूर्णांक जल्दी से कमेंट करके छाप के बता दो, सम पूर्णांक होता है टू पी। कितना होता है, टू पी होता है। क्लियर, टू पी होता है। अब टू पी देखो कहां पे ऑप्शन है, तो सर ऑप्शन नंबर दिया गए बेटे हमने के डी नंबर में, और डी नंबर जो बाटे अगर सही जवाब हो जाए। ठीक बा, चले के आगे बढ़ते हैं हमने के अगला क्वेश्चन की ओर।
और इसी आधार का क्वेश्चन आएगा। अब देखो एक नया चीज अब आया क्वेश्चन में, कह रहे कि निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार अशांत है। अब देखो दो चीजें, यहां से वो क्वेश्चन जरूर आएगा, वो ऑब्जेक्टिव में हो चाहे सब्जेक्टिव में हो, प्रथम पाली में परीक्षा आप दे रहे हैं चाहे द्वितीय पाली में परीक्षा आप दे रहे हैं, माने कि अशांत और शांत क्वेश्चन से, शांत टॉपिक से जरूर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। अब देखो ध्यान से, शांत कब होता है अशांत कब होता है, इसके बारे में जब तक जानकारी नहीं होगा तब तक पता नहीं चलेगा। भले ही आप ऑप्शन के माध्यम से रटे होंगे कुछ बच्चे, और कुछ बच्चे जो बखूबी बेहतर जानते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है। तो देखिए शांत वही होता है जिसके हर के गुणखंड में, जिसके हर के गुणखंड में दो और पांच आए, इसके अलावा कि कोई और संख्या न आए, यानी कि टू के पावर एम या फाइव के पावर एन के रूप का अगर होगा तो वह संख्या शांत होगा। लेकिन इसके अलावा अगर कोई दूसरा संख्या आ जाएगा वही आपका अशांत हो जाएगा। क्या हो जाएगा वो? अशांत संख्या हो जाएगा, जो दो और पांच के अलावा कोई अन्य संख्या आएगा तो। तो यानी कि हम लोग को सबसे पहले जब भी अशांत और शांत चेक करना होगा तो सबसे पहले हम लोग चेक क्या करेंगे, चेक यही करेंगे कि इसका अभाज्य गुणखंड में ये इसका जो भिन्न दिया गया है, जो दशमलव इसका जो शांत चेक करना है, तो जो बट्टा में मान दिया गया उसमें हर का मान क्या है, और हर का जो मान दिया है उसमें देखेंगे कि कौन जो है इसमें हम लोग चेक करेंगे कि दो और पांच के अलावा कोई दूसरा संख्या आ जाएगा। तो देखो ऑप्शन नंबर ए में दिया है पचास, पचास को जब आप गुणखंड कीजिएगा तो दो और पांच ही आएगा, इसके अलावा कोई दूसरा संख्या नहीं आएगा, ये शांत हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन नंबर हम बी की जांच करते हैं, कह रहा है कि उनतालीस बट्टे, देखो ऊपर कितना भी दिया है उससे मतलब आपको नहीं रखना है, नीचे क्या दिया है इससे मतलब रखना है। तो दिया है उनतालीस बट्टे दो सौ तैंतालीस। अब दो सौ तैंतालीस का जब आप अभाज्य गुणखंड करिएगा तो दो और पांच के अलावा दूसरा संख्या अवश्य आएगा, तो यानी कि यही हम लोग क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो बी दिया गया है ना, वो बी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब है कि आपका एक आसान संख्या हो जाएगा। बस आपको दिमाग में यह बात बिठा के रखेगा बटे कि अगर कोनो भी संख्या दिहल गई हुई और उसके हर के गुणखंड अगर कइल जाओ तो दो और पाँच आवे तो वो शांत बा, आ दो और पाँच के अलावा कोई दूसर संख्या आ गई तो वह शांत बा। क्लियर हो गए। चले के बात करते हैं हमने क्या अगला क्वेश्चन की ओर। अब इस प्रश्न का उत्तर सोच के जवाब दीजिएगा, सोच और समझ करके तब बहुत बढ़िया रही ना तो एंग तो सबके जवाब दे देला देख के, लेकिन सोच के जवाब दो। कर कि एक अशून्य परिमेय, अशून्य परिमेय का मतलब वो शून्य नहीं होना चाहिए, और अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होता है, अब जब हमने के कहता अशून्य परिमेय, तो अशून्य परिमेय में वो दो भी हो सकता, तीन भी हो सकता, चार भी हो सकता, लेकिन रूट वाला ना होके चाहिए। और साथ ही कहता अपरिमेय, तो अपरिमेय कौन हो जाएगा, तो रूट का थ्री भी हो सकता है, रूट का फाइव भी हो सकता है, रूट का सेवन भी हो सकता है, जो भी हो। अब दो गुणे रूट थ्री क्या होता है, टू रूट थ्री होता है। अब बताओ दो रूट जो थ्री है वो कौन से संख्या है, तो सर अपरिमेय है, बिल्कुल। तो यानी कि एक अशून्य परिमेय और एक अस और एक अपरिमेय संख्या का जो गुणनफल निकल के आई वो हमेशा हमेशा अपरिमेय संख्या आई, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया बैठे वो हमनी के राइट जवाब बा, ठीक ना। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया बैठे वो हमनी के राइट जवाब बा। ये तरीके से एकर सही जवाब ऑप्शन बी हो जाए, ठीक बा। चले के बात करते हैं हमनी के अगला क्वेश्चन के, और अगला क्वेश्चन बहुत ही बखूबी क्वेश्चन है, और यह तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव की में तो पूछने की गारंटी है ही, लेकिन ये सब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। कह रहे कि zero point seven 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 dot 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 बराबर है, ये क्या है, यानी कि जब एकरा हमनी के बटा में लिखल जाई तो एकर जवाब का निकल के आई ई बताओ बटे। और एक एक क्वेश्चन आपको हम बता दें एक बार फिर कि आपके लिए रामबाण है, अगर क्लास के छोड़ के जाइएगा मैं गारंटी देता हूं कि आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि जिस मेथड से जिस प्रोसेस से आप कुछ नहीं पढ़े हैं, टेंशन है, और जो चीज हम आपको बता रहे हैं अगर उस तरीके से आप इसको समझ रहे हैं तो समझिए कि आपके एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। और आपको हम वही क्वेश्चन बता रहे हैं जो कभी ना कभी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। और डेली हम बता दे बनी कि छह बजे के क्लास नहीं के भूले के, एक खातिर कुछ हो जाए, छह बजे क्लास हर हाल में चलेगा और छह बजे आपको जुड़ के तैयारी जबरदस्त करना है। अगर हम एक के डायरेक्ट बतावे चाहिए डायरेक्ट, तो अगर जो भी इस प्रकार का संख्या होगा या फिर इस पर रेकरिंग लगा दिया जाएगा, मतलब कि जीरो पॉइंट अगर यहाँ पे सात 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 दिया गया है डॉट डॉट डॉट, एकर कहे के मतलब हो गया कि जीरो पॉइंट सात पर बार बा, यानी कि रेकरिंग बा, रेकरिंग के बार कहा जाला, बार है। तो जब जिस भी संख्या पे अगर बार होगा और पूछेगा इसके बराबर क्या होगा, आपको सिंपल सा क्या करना है, वो संख्या लिख लेना है, दशमलव उठा को हटा फटा के फेंक देना है। जैसे सात है तो लिख लेना है सात और एगो बटा लगा देना है, और जो गो पर रेकरिंग होगी तो गो नीचे नौ बैठा दो एक बार, तो क गो पर रेकरिंग बा एगो पर, तो हमनी के लगा देम सब खाली नौ, यानी कि सात बटा जो नौ बटे वो आप तहार बिल्कुल सही जवाब हो जाए, यानी ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। का दिया बा ए नंबर ऑप्शन सात बटा नौ और सात बटा जो नौ बटे वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर कहिएगा कि सर इसको तोड़ के बताइए, अच्छे से बताइए, आइए उसको भी समझा देते हैं, जिससे कि आप बाद में ना कहें कि आपसे ये नहीं बनता है। समझो ध्यान से, अगर सब्जेक्टिव में आएगा तो बनाना कैसे, देखो zero point seven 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 dot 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 दिया है, इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर वन, ठीक ना, ये x बराबर इसे मान लीजिए x बराबर zero point seven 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 dot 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 समीकरण नंबर वन। अब क्या कीजिए, समीकरण नंबर वन में, समीकरण नंबर वन में आप दस से गुणा कर दीजिए, दस से, समीकरण नंबर वन में दस से गुणा करने पर अब 10 से ही गुणा क्यों कर रहा है? क्योंकि ये एक ही संख्या बार बार आ रहा है, यानी कि सात पे ही रेकरिंग होगा। क्लियर है? तो इसलिए दोनों में गुणा करेंगे तो समीकरण एक, एक में क्या है, 10 से गुणा करेंगे तो x में 10 से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, 10x हो जाएगा बराबर। जब 0.7777 में जब हम 10 से गुणा करेंगे तो एक सात दशमलव के आगे आ जाए, आ जाए ना, यानी कि सात दशमलव सात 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 डॉट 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 हो जाएगा। क्लियर है? और इसको हम लोग मान लेंगे समीकरण नंबर दो। का मान लो बटे समीकरण नंबर दो। अब करे के का बटे कि समीकरण नंबर जो दो बटे उस समीकरण दो में से दो में से एक को घटा देना है। क्या करना है? एक को घटाने पर, यानी कि एक को घटाना है। तो समीकरण नंबर दो हमने के दिहल गल बटे टेन एक्स बराबर seven point seven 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 seven, ये जब सब्जेक्टिव में आएगा तब बनाना है। और समीकरण नंबर एक बटे कि x बराबर zero point seven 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 dot dot dot. अब एकरा के हमनी के घटाओ के बटे, जब हमनी के घटावल जाइए जी एकरा के तो दस गो एक्स में से एगो एक्स खत्म हो जाए, यानी बची नौ गो एक्स, नाइन एक्स बराबर सात में से जीरो घटेगा सात, और ये दशमलव तो दशमलव, और सात में सात से गल जीरो जीरो जीरो, यानी कि सब जगह भी जीरो आ जाएगा। अब दशमलव के बाद जीरो रहता है तो उसे तो कोई मतलब है नहीं, बिल्कुल। तो जब दशमलव के बाद जीरो रहता है उससे मतलब नहीं है, यानी कि नाइन एक्स बराबर सेवन है तो एक्स बराबर सेवन बटा नाइन आ गया, बिल्कुल आ गया। अब यही तो आपको मान लाना था, और देखिए ऑप्शन नंबर ये आया है। और पहले भी आपको हमने बताया कि एक ट्रिक होता है कि आप जितने भी संख्या पर रेकरिंग होता है उसके नीचे बस नौ को बैठा, नौ बैठा दो, हो गया जवाब। तो इस तरीके से आपको किसी भी प्रश्न का जवाब देना है बखूबी और बेहतर तरीके से। अगला जो क्वेश्चन बाटे अगर जवाब दो, और सबसे बढ़िया क्वेश्चन बाटे ही ई क्वेश्चन तो ऐसे हूबहू पूछ दिया जाए, एकरा में तो कोनो चेंजिंग नहीं करे के। कैसे कहता कि पाई क्या है, पाई, पाई जोन बाटे ना वो एगो अपरिमेय संख्या है। कौन है? अपरिमेय संख्या है। लेकिन अगर हम पूछी कि पाई के मान का होला तब का कहबा? पाई के मान होता है बाईस बट्टे सात, ये होता है ना बाई, पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात या थ्री पॉइंट वन फोर, यही होता है ना, तब बाईस बटा सात। लेकिन अगर पाई ना पूछ के अगर खाली बाईस बटा सात पूछा जाए तो अब कौन चीज होई, तो अभी परिमेय हो जाए। काहे? काहे कि एकरा के हमनी के पी बटा क्यू के रूप में लिख दिले बानी सा, यानी अंश बटा हर के रूप में। तो जवना भी भिन्न के अगर अंश बटा हर के रूप में लिखल होखी उ परिमेय संख्या हो जाई, बशर्ते ही जी बटा में जीरो ना आवे के चाहिए। एक अलावा दुनिया के कोनो भी संख्या होई उ तहार संख्या परिमेय हो जाई। ठीक बा, समझ में गए आप? चलिए, तो पाई क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन इसकी मान की बात करते हैं तो इसका मान हो जाता परिमेय संख्या, लेकिन ये पाई एक अपरिमेय संख्या है।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा बाटे कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है जोन 2020 में पूछल गए रहे। फिर अभाज्य संख्या के बात कह रहा बा, तो अभाज्य संख्या कौन होला जोन एक और स्वयं के अलावा कोनो और संख्या से ना विभाजित होखे। तो एक और कोनो और संख्या से विभाजित कौन चीज ना होई, तो जी देखा ध्यान से, तो ऑप्शन नंबर तेईस, तेईस जोन बा वो एक और तीन से ही विभाजित हुई, एकरा अलावा कोनो और संख्या से ये ना कटी, नहीं विभाजित होगा, यानी कि इसका जवाब ऑप्शन बी होगा। समझे आप? तो इस तरीके से जैसे ही क्वेश्चन आएगा आपको सोचना समझना नहीं है और आपको फटाफट से जवाब देना है। 21 नंबर बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और उससे बढ़िया है 22 नंबर क्वेश्चन। 22 नंबर क्वेश्चन में तो काफी सारे बच्चे गलती करते हैं और देखते हैं कि क्या आप लोग सही कर पाते हैं या नहीं कर पाते। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। 21 नंबर पहले समझिए, 2020 में क्वेश्चन को पूछा गया था। कह रहा है कि परिमेय संख्या, परिमेय संख्या वही हो जो पी बटे क्यू ग्रुप में लिखा जा सके, यानी कि जो रूट से बाहर हो जा। अगर ऑप्शन हमने के एक चेक करी तो दो माइनस का रूट थ्री दिया है, तो दो बताओ दो माइनस रूट थ्री जोन बाटे वो का है, वो तो अपरिमेय संख्या, ऐसे ही बात पता चल रहा बा। रूट फाइव ये क्या है, ये भी आपका अपरिमेय क्योंकि रूट फाइव को बाहर नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी दिया है, सी दिया है कि दो रूट थ्री बट्टे रूट थ्री, क्या दिया है, टू रूट थ्री बट्टे रूट का थ्री। अब रूट तो दिया है, अब कह दीजिएगा दे करके ना ये अपरिमेय है, लेकिन ये परिमेय है। कैसे, देखो ये बट्टा रूट है और ये रूट से रूट कट जाएगा, बचेगा केवल दो, यानी कि दो बट्टा वन। जब ये 2020 में क्वेश्चन पूछा था ना बिहार बोर्ड, तो काफी सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए थे, अरे भाई इसका क्या जवाब होगा, सब लग रहा है कि अपरिमेय है, तो परिमेय कौन होगा, तो परिमेय ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि रूट टू रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, कट जाएगा तो केवल बचेगा दो, और दो आपका परिमेय संख्या है। तो इस तरीके से आपका जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक बा, चलेंगे आगे बात करते हैं हमनी के। अगला क्वेश्चन कह रहा बाटे कि यदि पैंसठ तथा 117 का मस पैंसठ एम तथा 117 के रूप में हो तो एम का मान बताओ। और इस प्रश्न का जवाब बताने में बहुत सारे स्टूडेंट्स या कई बार देखते हैं टीचर भी कंफ्यूज पड़ जाते हैं, लेकिन इसका जवाब वाकई क्या होगा, कैसे आप बनाइएगा जिससे गलती नहीं होगा, उससे ध्यान से समझिए। वैसे तो इसका आंसर दो आता है, कैसे आता है वो भी समझिए कि ज-, क्योंकि जब यहां पे आप चैनल पे पढ़ रहे हैं तो आपको बेहतर करना है, तो आपको सारी चीजों को समझना है। पहले कह रहा है कि यदि पैंसठ तथा 117 का मसब पैंसठ एम तथा 117 के रूप में है, यानी कि बातें ही कह दिला बा क्वेश्चन में कि पैंसठ और 117 के पहले मसा निकालना, तो पैंसठ और 117 का जल्दी मसा निकाल के बताओ, बताओ तो इसका मसा क्या होगा। तो इसका एचसीएफ तुम लोग निकालोगे तो पता चलेगा इसका एचसीएफ आपका 13 आएगा। निकाल लिया, निकलवा तो एक आंसर का आई 13 निकल के आई। जब 13 निकल के इसका आंसर आ जाएगा, यानी कि कह रहा है कि पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह जो है वह मसा के रूप में क्या कर रहा है, यदि पैंसठ तथा एक सत्रह का मसा पैंसठ एम तथा एक सौ सत्रह के रूप में है, यानी कि एकरा बदले हो जाए हमनी के तेरह, क्या हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। अब यहाँ पे अब अपने आप दिख रहा है ये कि पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह बराबर तेरह है, तो माइनस को हम लोग पक्षांतरित कर देंगे, यानी कि पैंसठ एम बराबर हो जाए हमनी के तेरह प्लस एक सौ सत्रह, ये न होई। अब पैंसठ एम बराबर तेरह गो और एक सौ सत्रह गो क गोला सात तीन दस के शून्य एक एक दो एगो तीन और एक के एक, एक सौ तीस। तो जब एक सौ तीस आ गई तो एम बराबर क्या हुई, एक सौ तीस बटे बटा पैंसठ, तो पैंसठ दूनी कितना होता है एक सौ तीस, यही होता है ना। तो पैंसठ दूनी एक सौ तीस, यानी कि एम का जो वैल्यू निकल के आई वो हमने के बी नंबर हो जाए, यानी कि इसका जवाब जो होगा वह दो आएगा। क्या हो जाएगा, दो आएगा, ठीक बा। चले गए, अब हमने के बात करते हैं अगला क्वेश्चन के, और अगला जो क्वेश्चन कह रहा है कहता कि सबसे छोटी भाज्य संख्या और सबसे छोटी अभाज्य संख्या का मसक कितना होता है। अब देखो ये क्वेश्चन 2020 में पूछल गई रहे, सबसे छोटी भाज्य और सबसे छोटी अभाज्य। अब अभाज्य संख्या कौन है, तो सबसे छोटी भाज्य संख्या चार होता है और सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होला, यानी कि दो और चार के हमने के क्या निकाला के मसक। आइए भाग विधि से निकालते हैं, दो से कितना बार में जाएगा, दो दूनी चार, कट जाएगा, कितना आ गया चार, कट गया, मसा कितना आ गया सर दो, यानी एच सी एफ जोन है वह दो निकल के आएगा। क्या आएगा दो। तो दो कहाँ पे है, तो सर ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर में है, और बी नंबर जो होगा आपका सही जवाब हो जाएगा। समझे आप? तो सबसे छोटी भाज्य संख्या और सबसे छोटी अभाज्य संख्या का जो मसा होला वो दो होला। मन करे तो याद भी कर सकता रहो ना, तो एक तरीका से ई मेथड से समझा रहा तो केहू के समझावे में भी और आगे भविष्य में कहीं टीचर भी बनब तो ई सारा बात अगर पता रही तो दिक्कत ना होई, ठीक बा। चलिए आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखो। इस क्वेश्चन को बनाने में काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, अरे भाई किससे कटेगा, अरे कटेगा किससे, ध्यान देखो। कह रहा है कि एक सौ पाँच हजार पाँच के कितने अभाज्य गुणखंड है। सिंपल अगर यही बता दो कि को गो संख्या के गुणखंड निकली, माने को गो अभाज्य संख्या आई, को गो संख्या आएगा, ठीक ना। तो देखो पांच हजार कितना है, पांच है, इसको कटाओ, किससे कटाओगे सर, पांच से, क्लियर। वन का पांच एकम पांच, शून्य का शून्य, फिर पांच एकम पांच। अब किससे कटेगा, तो सर ये कटेगा अब की बार सत्रह से, तो कितना जाएगा आपका, हो जाएगा ये एक सौ तैंतालीस, सात एकम सात, सात चौका अट्ठाईस और सात तरीका इक्कीस, क्लियर हो गया। अब किससे कटेगा सर, तो ये कटेगा ग्यारह से, तो ग्यारह कम ग्यारह और ये चला गया उधर, तो यहाँ हो गया तेरह, यानी कि ग्यारह में तेरह से गुणा करोगे कितना आएगा एक सौ तैंतालीस, और तेरह से कटेगा कितना, तेरह कम तेरह, यानी क्या करेगा अभाज्य गुणखंड का गुआ गई एक दो और एगो तीन और एगो चार, बस चार। इसका जवाब क्या हो जाएगा सर, चार हो जाएगा।
सिंपल, बस यही तो गुणखंड होता है इसका, याद कर लो या रट लो, याद कर लो कि इसका 5005 का अभाज्य गुणखंड 4 होला, ठीक बा। चले के आगे हमने के बात करते हैं सर, अगला क्वेश्चन का कह बा। अगला जो क्वेश्चन बा वो क्वेश्चन का रहल बा कि दो संख्याओं का गुणनफल अगर 8670 है तो और उनका मसा अगर 17 दिया है तो लसा बता दो। बताओ, सबसे आसान क्वेश्चन है, बस भाग दे दो बटे कहेंगे तो ध्यान दो। 8670 बा, ठीक ना, 8670 है, का इसका मसा दे दिया है। तो हमने बताया था कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा बस दोनों संख्या का गुणनफल में जो भी मान दिया उसे भाग दे दो, जो आएगा आंसर आ जाएगा। तो 8670 में भाग देता कितना से, 17 से, तो सत्रह पचे पचासी, सत्रह एकम सत्रह और सत्रह एकम सत्रह हो गया और जीरो, बस 510। देखो कहाँ पे है, तो सर ऑप्शन नंबर डी में है और डी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। समझ रहे हैं कुछ? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को बनाना है, समझ करके जाइए, ताकि अगर कहीं पे भी क्वेश्चन को आपको इधर उधर उलट पुलट कर पूछा जाए तो आप कंफ्यूज ना हो, आप आसानी से इत्मीनान से बैठ करके उसे बढ़िया से बना सके, ठीक ना। चलिए, तो ये क्वेश्चन आपने देखा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन हम सभी का क्या कह रहा है, ठीक ना। तो अगले नंबर प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है कि रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, और ये भी क्वेश्चन 2021 में पूछा गया था। तो रैखिक बहुपद की शून्यकों की संख्या की यदि हम बात करते हैं तो रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या एक होती है। ये आपको याद करके भी रखना है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। ये आपका क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। ये बी नंबर आपका बिल्कुल राइट जवाब होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, और अगले क्वेश्चन का जवाब जो है वो आपको सोच समझ करके देनी है, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है ना। और इसी आधार पे आपको देखिए एक एक क्वेश्चन छोड़ेंगे ना तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी 14 फरवरी के दिन जो आप परीक्षा देने जा रहे हैं, तो ये ध्यान रखना। आपको कह रहा है कि two x square minus three x minus five का एक शून्यक क्या है। शून्यक देखो, जब भी शून्य कहेगा, शून्य कहने का मतलब हो गया कि एक्स का मान, मान जो है फाइंड करना है, यानी एक्स का वैल्यू निकालना है। तो यहां से एक्स का वैल्यू क्या होगा, तो जब भी शून्य निकालने की बात करेगा ना और आपको सोच में पड़ गया है कि कैसे बनेगा, टेंशन नहीं लेना, आपको करना कुछ नहीं है, ध्यान दीजिएगा, जो भी दिया गया है उसे आप लिख लीजिए। जैसे कि two x x square, two x x square minus का थ्री एक्स माइनस का फाइव, और शून्य निकालने के लिए बोलेगा तो बराबर शून्य कर लीजिएगा, यानी कि बराबर जीरो कर लीजिए। अब आपको देखने से ही ऑटोमेटिक पता चल रहा है कि ये यहाँ पे तीन पद है और इसको तोड़ के हम लोग को लाना है, यानी कि इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर में यहाँ पे अंतिम वाले यानी कि पहले वाले पद से अंतिम वाले पद में गुणा किया जाता है और जितना भी वैल्यू आता है उसको इतने दो बराबर अच्छे भागों में तोड़ा जाता है ताकि ये बीच वाले मान के बराबर जोड़े या, या घटाया जाए तो आ जाए, और गुणा किया जाए तो फिर वही संख्या आ जाए। जैसे ध्यान दीजिएगा कि कुछ भी नहीं पढ़े हैं उनके लिए वो ध्यान से समझेंगे इसको। तो क्या हो जाए, तो पांच दूनी दस यानी कि हो जाएगा माइनस का टेन और एक्स स्क्वायर का हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और माइनस टेन एक्स स्क्वायर को इतने दो बराबर अच्छे भागों में इसको क्या करना है, बांटना है ताकि जोड़ा या घटाया जाए तो इसके बराबर आ जाए। जैसे अगर यहां पे हम टू एक्स स्क्वायर को टू एक्स स्क्वायर तो रहने देंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके बदले इसके बदले हम क्या करते हैं, यहां पे लिखते हैं फाइव एक्स और प्लस कर देते हैं टू एक्स। अब बताओ तो five x plus two x यानी कि पांच गो माइनस में है और दो गो प्लस में है, घट जाएगा तो तीन एक्स आ जाएगा, ये तो आ गया। और पांच दूनी दस तो हो जाएगा माइनस का दस, क्योंकि माइनस पांच है और यहाँ पर प्लस दो है तो दस आ ही गया, माइनस दस, और एक्स में एक्स से गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर हो गया, बिल्कुल सही है। तो ऐसा ही किसी भी संख्या को तोड़ना है, समझ में आया। चलिए, और माइनस फाइव बराबर हो गया जीरो। अब आपको देखने से पता चल रहा है कि ये चार पार्ट में है, क्लियर है। तो चार पार्ट में दो दो पार्ट को आपको इसमें से दो दो पार्ट करके उसमें से कॉमन करना है। कुछ कॉमन होगा, कॉमन का मतलब होता है दोनों में मिलता जुलता। देखो आपको आम भाषा में समझा रहा है, आम भाषा में समझा रहा हूं ये तरीका से ताकि अगर कुछ नहीं के पता फिर भी समझ में आ जाओ, ठीक बा। तो कहता कॉमन, कॉमन का मतलब होला कि दोनों में मिल, मिलता जुलता। तो इसमें दोनों में क्या मिलेगा, तो इसमें दोनों में क्या मिलेगा, तो सर यहां पे मिलेगा, यहां पे केवल मिलेगा एक्स, ठीक है ना। एक्स मिलेगा तो यहां पे करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स और यहां पे बचेगा माइनस का फाइव। और यहां पे अब टू एक्स माइनस फाइव में क्या मिलेगा सर, तो यहां पे मिलेगा हम सभी का प्लस का वन, ठीक ना, प्लस का वन मिलेगा तो बचेगा यहाँ पे टू एक्स और माइनस का फाइव बराबर हो जाएगा जीरो। कैसे, ध्यान दीजिएगा, एक्स में टू एक्स से गुणा करेंगे टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा और एक्स में माइनस फाइव से गुणा करेंगे माइनस फाइव एक्स आ जाएगा, बिल्कुल यहां तक सही है। यहां से हमने प्लस वन को बाहर किया तो वन में टू एक्स से गुणा करेंगे हो जाएगा टू एक्स और प्लस वन में माइनस फाइव से गुणा करेंगे हो जाएगा हम सभी का माइनस का five equal to zero. Clear, चलिए हो गया। अब ये देखिए ये वाला x और ये वाला पद ये दोनों मतलब कि है, तो इसको ये एक जगह कर लेंगे, यानी हो जाएगा x plus one, ठीक ना, बराबर, सब जगह बराबर दे दीजिएगा, अगर सब्जेक्टिव में आएगा तो इस तरीके से सॉल्व कीजिएगा। और और ये देखिए दोनों ये एक समान है और जब तक ये दोनों समान रूप नहीं आएगा तब तक समझिएगा कहीं ना कहीं आपने मिस्टेक किया है। ये बराबर जब आ जाएगा समझिएगा कि आपने सही बनाया है। तो ये हो जाएगा यहाँ पे टू एक्स माइनस का फाइव बराबर हो जाएगा कौन सी, जीरो हो जाएगी, ठीक बा। अब जब हमनी के x प्लस वन बराबर अगर जीरो मानल जाई तो x का वैल्यू का आई माइनस का वन आ जाई, यही ना आई, यानी x का वैल्यू क्या आ गया, वन आ गया, यानी कि एगो शून्य का निकल गया माइनस वन। तो चेक कर लो एक बार ऑप्शन से क्या माइनस वन है, बिल्कुल बाबू ऑप्शन नंबर बी में दिया गया बैठे माइनस का वन, ऑप्शन नंबर बी का राइट जवाब हो जाए। अब आगे हमने के बनौला के कोनो जरूरत नहीं है, काहे कि हमने के यह तो क्वेश्चन पूछा था सब्जेक्टिव तो हाँ ना कि ताकि एक को सॉल्व कर जा। अगर इसको भी सॉल्व करना चाहते हैं कर लीजिएगा। जैसे कि देखिए टू एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो है तो यहाँ पे टू एक्स बराबर हो जाएगा फाइव और एक्स बराबर हो जाएगा फाइव बट्टे टू। क्लियर, क्या हो जाएगा, एक्स बराबर फाइव बट्टे टू हो जाएगा। तो इस तरीके से दो शून्य निकलता है, एक माइनस वन और फाइव बट्टा टू, तो माइनस वन और फाइव बट्टा टू में जो भी मान दिया गया वही सही जवाब हो जाएगा। माइनस वन दिया गया है तो क्या हो जाएगा, माइनस का वन आपका हो जाएगा। समझ में आया। चलिए आगे बात करते हैं, तो आगे जब हमने के बात करें सर तो अगला क्वेश्चन देखा ध्यान से, और क्वेश्चन का रहा बा कि बहुपद सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन एक्स प्लस का थ्री के शून्यकों का योग क्या होगा, यानी कि एमे से एकर योग बताओ हमनी के। योग के मतलब का होला, यानी कि शून्य के योग के मतलब alpha plus beta, alpha plus beta. तो अल्फा प्लस बीटा बराबर हमनी के एगो सूत्र होला माइनस का बी बटे ए। लेकिन अगर इस सूत्र नहीं है पता फिर भी का करे के बटे ध्यान देखिए, हाई जौन भी समीकरण दिया गया हुई वही में से क्या करे के बाद दूसरा मान लिख ले, दूसरा मान यानी कि बी के वैल्यू, बी के वैल्यू क्या है तो सर माइनस का वन, ए, ए, ग्यारह है, हम लोग लिख लेंगे माइनस का ग्यारह। अगर ये सूत्र भूल जाते हैं तब भी तो में से दूसरा मान लिख ले बाटा में पहला मान से भाग दे दो, क्या पहला मान ए का वैल्यू क्या है सिक्स है, लिख देंगे सिक्स से भाग दे देंगे। क्लियर हो गया। चलिए ये सिक्स से भाग दे देंगे। अब ध्यान देंगे, अब अगर ये वाला पार्ट जो होगा वह माइनस में होगा तो इसको माइनस को खत्म कर दीजिएगा, प्लस कर दीजिएगा। अगर वह प्लस में होगा तो माइनस कर दीजिएगा। आपका आंसर निकल के चला आएगा ग्यारह बट्टा छह। कहां पे है? ग्यारह बट्टा छह, ऑप्शन नंबर सी में है। या फिर ये रूल याद है तो आप रूल से बना सकते हैं कि माइनस बी बटे होता है, यानी कि यहां पे माइनस लगाएंगे, अब बी का वैल्यू माइनस का ग्यारह है बट्टा ए, ए का वैल्यू कितना है सिक्स है, बराबर क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ग्यारह बट्टा सिक्स, यानी कि ग्यारह बट्टा यहाँ पे हो गया सिक्स। बात तो वही आया। तो अगर आप रूल याद है, सूत्र याद है, तब तो वो तरीके से बना लो एक बार, नहीं पता तो दूसरा बट्टा पहला भाग दे दो बाटे, और उस संख्या ऋणात्मक हुई तो पॉजिटिव कर दो बा, यानी कि धनात्मक कर दो बा, धनात्मक ऋणात्मक कर दो बा। अगर ई तरीके से ट्रिक के माध्यम से समझबा तो यानी कि दोनों तरीका बता देनी, और दोनों तरीके से जौन तरीका अच्छा लागे उस तरीके से तू क्वेश्चन के बना दिया, बिल्कुल आपका जवाब जो है ये है, आपका जो आंसर ये आपका नंबर जो है मिल जाएगा एग्जाम में, ठीक ना। और अभी तक जो भी बच्चे वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक नहीं करते हो तुम लोग, गजब हाल है यार, लाइक करो फटाफट से, जल्दी से कर दीजिए। इतनी मेहनत से इतनी जबरदस्त तरीके से पढ़ाया जा रहा है, और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि इसी तरीके के कमाल वीडियो मिले। पूरे साल आपकी जो पढ़ाया जा रहा है वो अंतिम समय में जो आपको हम रिवीजन करा देते हैं वही आपके काम की होती है। तो एक बार चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले अगर आप नहीं किए हैं तो, बिल्कुल कर लो बात। चला बहुत बढ़िया बात है, कर बड़ा था। चला अगला क्वेश्चन कहा था कि निम्नलिखित व्यंजकों में एक, एक चर में बहुपद है। बाबू एक चर में बहुपद इनमें से कौन बटे? एक चर में बहुपद, क्लियर, एक चर में। अब एक चर में बहुपद कहे के मतलब हो गई कि कौन संख्या इनमें से उ बाटे, कौन संख्या जौन खाली या तो एक्स होखे ना तो वाई होखे ना तो जेड होखे ना तो ए होखे ना तो बी होखे, क्योंकि चर मान होला एक ई से लेके जेड तक, यानी ए बी सी डी के मान। तो ए बी सी डी देखो यहाँ पे केवल वाई है, इसके अलावा कोनो दूसरा संख्या बा ना, तो ये हो जाए एक चर में बहुपद, ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा ये आपका जवाब हो जाएगा। यहाँ देखो, यहाँ एक्स है, वाई है, जेड है, ये एक चर में बहुपद नहीं है। यहाँ पे देखो पी है, जी है, ये एक चर में बहुपद नहीं है। तो एक चर में बहुपद कौन होगा? जो केवल केवल एक ही मान दिया गया होगा, या तो केवल एक्स ही होगा, नहीं तो केवल वाई ही होगा, केवल या तो जेड ही होगा, या ए होगा या बी होगा, कुछ भी होगा, मतलब ए बी सी डी का होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
और अगला हमने के क्वेश्चन देखा था कि अगला क्वेश्चन का कह रहा बा। अगला क्वेश्चन कह रहा बाटे कि निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है। माने ही में से ही बताओ बा कि बहुपद इनमें से कौन नहीं है। सिंपल बहुपद, बस इतना जांच करे के बा। और ये क्वेश्चन जो है बिल्कुल बाबू आपके एग्जाम में 101% गारंटी है कि पूछा जाएगा। बिल्कुल बहुपद कौन नहीं है, तो ध्यान दोगे तो यहां पे ऑप्शन नंबर अगर बी की जांच करोगे ना आप लोग, बी की, तो देखोगे यहां पे रूट का एक्स है। और कभी भी बहुपद में जो होता है, बहुपद हम लोग का होता है a x square plus b x plus c के रूप का होता है बहुपद। हम लोग का इस रूप में आना चाहिए, एक्स स्क्वायर और बी एक्स और सी के रूप का आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखो तो रूट में एक्स है, क्या कहीं इसमें रूट लगा है? नहीं लगा है, तो ये लोग का ये गलत है हम लोग का, यानी कि जवाब यही हो जाएगा कि ये बहुपद नहीं है। ठीक बा, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अब ये प्रश्न तो आपके एग्जाम में 101% गारंटी है कि पूछा जा सकता है। ये बड़ा यूनिक क्वेश्चन है, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि बहुपद pi by two x square plus x में एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है। अब देखो गुणांक, अब गुणांक कहे का मतलब ई हो गई कि एक्स स्क्वायर में कौना संख्या से मल्टीप्लाई कर गई बा, यानी कि गुणा कर गई बा। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है। अब यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर में पूछ रहा है, तो यहाँ पे देखो बहुपद क्या है, तो बहुपद है पाई बटे टू और एक्स स्क्वायर, यानी कि एक्स स्क्वायर में गुणा कइल बाटे पाई बटा टू से। कैसे गुणा कइल बा? पाई बटा टू से। तो पाई बटा टू एकर जवाब हो जाई। तो कहाँ दिहल बा? ऑप्शन नंबर ए नंबर क्या हो जाएगा, पाई बटे टू एकर जवाब हो जाए। ठीक बा, समझ में आई? बिल्कुल। तो ये तरीका से एकरा का बनावे के बा, बतावे के बा, समझावे के बा क्वेश्चन के। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही खास क्वेश्चन है और पूरे क्लास तक बने देखे, आधा अधूरा वीडियो देख लेते हो, छोड़ के भाग जाते हो, तो ऐसा कोनो फायदा बा ना, कोनो फायदा ना होई। एगो तो साल भर तैयारी नहीं के भई और ओहिमे भी अंतिम समय में जो रिवीजन करावल जा रहा बा, कहल जा रहा बा कि ये आधार पर क्वेश्चन पूछेला। अरे हम तो यही कहनी कि अगर तारा विश्वास नहीं के हो तो पिछला 10 वर्ष के क्वेश्चन पेपर उठा के और हमार जांच कर लो, क्योंकि जब तक आप हमें परखिएगा नहीं तब तक पता कैसे चलेगा कि हम सही पढ़ा रहे हैं, आपके एग्जाम वाला पढ़ाते हैं कि आप फालतू का पढ़ाते हैं। आप हमें जांच करिए, पिछले 10 वर्षों का क्वेश्चन पेपर पढ़े हैं ना आप लोग, तो क्वेश्चन पेपर में क्या ये सब क्वेश्चन आता है कि नहीं आता है? बिल्कुल आता होगा। आप ध्यान से गौर करोगे तो देखोगे कि सच में जो सर बता रहा है ना उसी समय से बिल्कुल यही सभी क्वेश्चन एग्जाम पूछा जाता है। तो हम रिवीजन करा रहे हैं, हर एक क्वेश्चन में तूड़ तूड़ के समझा रहे हैं, ताकि हो सकता है भविष्य में कि क्वेश्चन आए और उसका अंकवा चेंज कर दे, या फिर भविष्य में आप कहीं टीचर ही बन जाए, तो फिर वो बात तो पता होनी चाहिए ना कि कैसे किसी को समझाना है, कैसे वह मान आता है, कैसे आंसर आता है। ना तो हमको भी लगता है कि भाई हमको इतना चिल्लाने से क्या जरूरत है, ए का बी, दो का सी, तीन का डी कर देते और कह देते हो गया तुम लोग का एकदम वायरल क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन है। लेकिन ना, हम सोचते हैं कि जब गणित पढ़ रहे हैं तो आप गणित की तरीके से पढ़ें, आप जबरदस्त तरीके से पढ़ें।
क्लियर हो गया। चलिए अब कह रहा है बहुपद x five x cube plus four x square plus seven का घात का हुई। घात बताओ बाबू, और तहारा लैंग्वेज में हम पढ़ा रहा बानी भोजपुरी भाषा में, अभी तक भोजपुरी में केहू शुरू नहीं कैले, और धीरे धीरे हम कह देता नहीं आज ही कि भोजपुरी में अब बहुत लोग पढ़ावल चालू कर दी, और एगो दूगो चैनल के हम देखले बानी कि भोजपुरी में वो पढ़ावल चालू करता है, यानी बिहार बोर्ड की बात कर रहे हैं हम। इसके पहले तो खान सर भी भोजपुरी बोल के पढ़ा रहे हैं, या बहुत सारे टीचर है पढ़ाते हैं भोजपुरी में, लेकिन बिहार बोर्ड में कैसे कि हम समझता नहीं कि देखिए बड़े बड़े जो टीचर है वो तो आपको अपने भाषा में पढ़ाई रहे हैं सभी बच्चों को, लेकिन अगर हमनी के जमन बिहार में सबसे ग्रामीण स्तर से हमनी के उठल मानी सब, और हमनी के जौन लैंग्वेज बा भोजपुरी बा, तो भोजपुरी में काहे ना वो बात के हम समझा दी। अगर भोजपुरी में ही मजा आवे, बोरिंग फील ना होके क्लास में, दिक्कत ना होके, समझ में आवे, मिठास लागे, क्योंकि देखो भोजपुरी भाषा में एगो अलग तरीका से मिठास होला। एक बार भोजपुरी जिंदाबाद लिख दा फटाफट से कमेंट में, ठीक बा, और लाइक तक कर दिया करो, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। और यहाँ पे आगे जो होगी ना, आपको हम अभी कंफर्म कर दें कि जैसे एग्जाम दे के आएगा ना, कई तरीके का न्यूज चलेगा कि रिजल्ट इस दिन आ रहा है, रिजल्ट उस दिन आ रहा है, ये हो गया, फलान हो गया, ठिकान हो गया। इतना ज़्यादा अफवाह चल गया है यूट्यूब पे कि आजकल यूट्यूब में अस्सी प्रतिशत लोग विश्वास करना छोड़ दिया है। लेकिन ऐसा भी बात नहीं है, कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल चीज़ें देते हैं, है ना। तो हर चीज़ यूट्यूब पे गलत नहीं होता है, ठीक ना। बस आपको परखना है कि के सही बा और के गलती बा, ठीक ना। तो हमारे एक दो चैनल से झगड़ा भी हो गया है, नाम नहीं लेंगे, उन लोगों से झगड़ा भी हो गया कि बिना फालतू का मतलब कि न्यूज़ देते थे, फालतू का काम करते थे, बिना मतलब का। हम उनसे बोले, पहले बोले कि मैसेज कर दिए कि अब देखिए आप ऐसा काम कर रहे हैं, आप काम मत कीजिए। एक बात करना, थोड़ा सा मौज मस्ती भी हो जाए और बता देते हैं, पिछले साल की बात है, वो बोले कि नहीं सर सब ठीक है, चलिए हम भी चले कि चलो उसका काम है करें। फिर देख रहे हैं कि और ज़्यादा अफवाह फैलाना शुरू, एक दिन में तीन तीन चार चार वीडियो बनाना शुरू, बिना मतलब का, उसका कोई मतलब की थॉट नहीं है, कोई सोच नहीं है, मतलब कि अच्छा नहीं है, कुछ भी नहीं है। फिर हमको कॉल किए, कॉल करके बोले कि देखिए ऐसा नहीं करना चाहिए आपको, या मत कीजिए। बोले कि नहीं सर हम करेंगे, आपको जो करना आप करिए, आप, आप करते रहिए, हम तो यही करेंगे। उससे हो गया हमको झगड़ा, हम कहे ठीक है करो, कोई बात नहीं है। तो कुछ लोग हैं जिनको समझाने पर भी एकदम माने कहल जाला ना कि भैंस के आगे बीन बजाए भैंस चले पगुराई, उहे हाल बा, ठीक बा। तो वो चीज़ पर नहीं डिपेंड होके के एकदम रियल चीज़ के जांचे के बा, परखे के बा, क्योंकि तू खुद समझदार बड़ा। और आजकल के जो युग चल रहा बा, ई केहू के समझैला के जरूरत नहीं है, केहू से ज्ञान लेला के जरूरत नहीं है, खुद ब खुद सारा चीज अवेलेबल बा गूगल पर।
ठीक ना। तो आप समझिए, परखिए, जानिए और बेहतर तैयारी कीजिए। फिलहाल हम लोग का बातें बहुत ज़्यादा हो गया, मज़ा भी आ रहा होगा कुछ बच्चों को, तो ये होना भी चाहिए क्लास में थोड़ा बहुत कि क्लियर। लेकिन हम तो कोशिश करते हैं कि ना एग्जाम बात एकदम एग्जाम पर फोकस कर जाओ ताकि दिक्कत ना होके। फिलहाल बात करे खातिर तो बहुत सारा समय बा, आए साथ में लाइव होके और एग्जाम तक हम कदम से कदम मिला के चले नहीं। और पिछला और हर साल हमारे चैनल नंबर वन रहेला और कोशिश रही कि ये साल भी तू लोग सपोर्ट करबा, नंबर वन ही रही और बहुत धमाल हुई, ठीक बा। चलो क्वेश्चन कह रहा है कि बहुपद five x five x cube plus four x square plus seven x का घात। अब देखा घात जब पूछल जाई तो सबसे पहले हमें चेक करे के बाटे कि कौन हमें सबसे ज्यादा पा-, मतलब पावर में तो सब बाबे, पावर में तो यहाँ पे, अ, फाइव एक्स क्यूब भी है, फोर एक्स स्क्वायर भी है, सेवन एक्स भी है, इसका पावर वन है। लेकिन हमें कह रहा तब पावर का हो जाई, का सबके जोड़ दिया ना, जोड़े के नहीं है। इनमें चेक करे के बाद सबसे ज्यादा कौन अंक बा, तो देखो यहाँ पे थ्री है, क्या है, थ्री है, तो जो थ्री हो जाएगा वही आपका जवाब हो जाएगा, यानी कि जो सबसे ज्यादा होगा वही आपका हो जाएगा। तो देखोगे ऑप्शन नंबर यहाँ पे किसका है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, क्लियर। तो सी नंबर इसका जवाब जो हो जाएगा वो क्लियर हो जाएगा। ओके चलो अगला प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है, अगला प्रश्न तो वीडियो के तो पहले छोड़ के नहीं जाएगा, पूरा कंप्लीट देखत रहे के बाटे, समझत रहे के बाटे, परखत रहे के बाटे, बढ़िया तरीके से समझे के बा, कोनो दिक्कत बा तो जरूर कह दिया, ठीक बा, कमेंट बॉक्स में। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन रैखिक बहुपद है। बाबू इनमें से रैखिक बहुपद कौन बा, अब रैखिक बहुपद कौन है ये बताना, यहां से चार गो ऑप्शन दिया गया, जल्दी से बताओ। रैखिक बहुपद, तो रैखिक बहुपद के बारे में आप जानते हैं कि रैखिक बहुपद वैसा बहुपद होता है जिसका क्या है, शून्यक जो होता है उसका तो एक होता है, ये सब तो पता है, और चार ऑप्शन आपको दिया गया है, क्लियर। हाँ बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है। चलो रैखिक बहुपद, तो यहां से अगर रैखिक बहुपद के जिसको घात की संख्या क्या हो, एक हो, रैखिक बहुपद कहलाता है। बस यही बात याद करके रखना है, वैसा बहुपद जिसका पावर एक हो वह रैखिक बहुपद कहलाता है। जैसे कि वन प्लस एक्स चाहे एक्स प्लस वन, ये क्या है, ये रैखिक बहुपद है। एक्स प्लस वन कहता चाहे x plus one plus x कहता चाहे एक्स प्लस वन कहता, एक ई रैखिक बहुपद होला, यानी कि एकर पावर एक बा, का बा जी, एक बा, ठीक ना। चलो तो ये आपका रैखिक बहुपद हो जाएगा। चलो अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन बा, कहता कि बहुपद x प्लस टू के शून्य का होई। हम बतौले बनी कि जब भी शून्य के याद करे होई तो टेंशन मत लिह, सबसे पहले उस संख्या के बराबर जीरो कर लिह। जैसे कि x उ बहुपद के बराबर जीरो कर लो तो x प्लस टू बराबर जीरो। अब ऑटोमेटिक देखने से पता चल रहा है कि जब x प्लस टू बराबर जीरो है यानी कि पक्षांतरित हो जाएगा, यानी x बराबर हो जाएगा माइनस का टू। बस x का मान तो निकल गई, यानी कि एक शून्य निकल के आ गई, तो x बराबर का जाए दो, यानी कि माइनस दो कहाँ पे ऑप्शन बटे बी नंबर में, तो बी नंबर सही हो जाए, ठीक बा। चले के बात करें अगले नंबर क्वेश्चन के, बिल्कुल बात करते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की। अगला देखिए, और हाई क्वेश्चन हम बता दी, ये बहुत जबरदस्त क्वेश्चन बा, काफी सारे बच्चों को इसके बारे में नहीं पता होता है क्योंकि ये बटा में दिया गया है, ठीक ना। और ये क्वेश्चन आगे एगो कोर्स वाला पॉलिटेक्निक या आईटीआई के बारे में जानते होंगे, काफी सारे बच्चे मन में बना भी लिए होंगे हमको आईटीआई पॉलिटेक्निक करना बहुत अच्छी बात है, डिप्लोमा होता है, दो तीन साल के अंदर में आप लोग इंजीनियर बन जाएंगे, ठीक ना। बहुत अच्छी कोर्स है, आप जरूर ट्राई कीजिए एक बार, अगर इसका फॉर्म निकल जाता है तो आप लोग कर लीजिएगा। देखो तो ये क्वेश्चन उसमें पूछता है या पूछा था एक बार, कह रहा है क्वेश्चन कि x x square plus one बट्टा सिक्स एक्स माइनस टू, और ये बिहार बोर्ड भी पूछा है, ये कैसे बनेगा। कह रहा है इसका शून्य क्या होगा। हमने बताया क्या चीज कि जौन भी क्वेश्चन दियल होई, जौन भी बहुपद दियल होई, अगर शून्य पूछी तो ओकरा बराबर क्लियर तू पहले जीरो कर लिह, यानी कि x, यानी कि हम लिखते हैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस का वन बट्टा सिक्स एक्स माइनस का टू इक्वल टू हो गया जीरो। समझ में आओ थोड़ा। अब ई जोन बाटे हमनी के, हमनी के है चीज अब बटा में बा, अब सबसे पहले करा के बाटा से भगा दिया, यानी कि बटा को खत्म कर दो, क्योंकि जब तक बटा को खत्म नहीं करोगे तब तक दिक्कत होगा। तो बटा को खत्म करने के लिए क्या किया जाता है, ये सिक्स को सब में मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, सभी में मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो ध्यान से, अगर इसको सिक्स में मल्टीप्लाई करोगे एक्स स्क्वायर प्लस, ठीक ना, सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस, अब जिस संख्या के नीचे बटा दिया गया तो उसमें मल्टीप्लाई इसलिए नहीं किया जाता है ताकि अगर वन बट्टा सिक्स इंटू एक्स है और सिक्स से मल्टीप्लाई करने सिक्स सिक्स कट जाएगा, केवल वन बट्टे क्या बचेगा यहाँ पे एक्स बट्टे वन हो जाएगा, यानी कि केवल एक्स से बचेगा, इसलिए मल्टीप्लाई नहीं करते, तो एक्स का एक्स, और छह दूनी क्या हो जाएगा माइनस का बारह बराबर छह में जीरो से कटेंगे वो जीरो होगा, ये जीरो रहने देते हैं, ठीक ना। अब तो आप देखेंगे कि ये किस रूप में आ गया, बहुपद ग्रुप में, आप आसानी से बट्टा वाला खत्म हो गया। अब तो आपको समझ में आ रहा है कि आप अब इसमें क्या करना है, क्या करना है, तो पहले वाला चीज जो पद है वो अंतिम वाला में गुणा कर दिए, तो बारह छक बहत्तर माइनस का बहत्तर हो गया, क्या होगा माइनस का ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर हो गया, हो गया ना। अब माइनस बहत्तर को क्या करना, इतने अच्छे दो बराबर भागों में तोड़ना है ताकि वो एक्स आए केवल, यानी कि वन आना चाहिए, क्लियर, यानी वन का गुणांक है ये, यानी वन से गुणा ही किया गया है, तो क्या होगा, तो नौ बट्ठे बहत्तर, यानी कि नौ एक्स होगा, नौ एक्स में से अगर घटा देंगे एट एक्स तो नौ अट्ठे बहत्तर हो जाएगा, माइनस बहत्तर एक्स हो गया एक्स स्क्वायर, और नौ में से आठ घटेगा तो एक्स बचेगा, बिल्कुल हाँ सर क्या गजब, बिल्कुल इस तरीके से देखो, तो सिक्स एक्स को सिक्स एक्स स्क्वायर को सिक्स एक्स स्क्वायर रहने देते हैं, प्लस में कर लेते हैं नाइन एक्स और माइनस का एट एक्स, माइनस बारह को जीरो का जीरो रहने देते हैं, क्लियर। आप इसमें से देखो, आप इसमें से क्या कॉमन होगा, तो सर इसमें से तीन कॉमन हो जाएगा, कॉमन होगा तीन तो क्या बचेगा सर, तो तीन दूनी छह, यानी कि टू एक्स और प्लस तीन तरीका ना हो तो तीन माइनस, यहां पे क्या कॉमन होगा सर, तो यहां पे कॉमन हो जाएगा हम लोग का चार, ये होगा ना, चार दूनी आठ यानी कि एक्स हो जाएगा, और चार तीन बारह, आपका हो गया बराबर का जीरो। देखो ये वाला पद ये वाला पद बराबर आ गया ना, टू एक्स प्लस थ्री और टू एक्स प्लस थ्री, हाँ तब सही बना है आप। अब चलिए, अब ये x और माइनस का फोर, ये x छोड़ दिया जी बाबू, यहाँ पे x होगा थ्री एक्स होगा। अब देखो थ्री एक्स माइनस का फोर और यहाँ है टू एक्स प्लस का थ्री इजकल टू जीरो। जब हम लोग ध्यान देंगे, जब हम लोग थ्री एक्स माइनस का फोर इजकल टू जीरो करेंगे तो थ्री एक्स बराबर क्या होगा, थ्री एक्स बराबर हो जाएगा फोर और एक्स बराबर हो जाएगा चार बट्टे तीन, यही होगा। क्लियर, यानी एगो एक्स के मान निकल गए चार बट्टा तीन, तो देखा चार बट्टा तीन कहाँ बा, हे देबा, ठीक बा। चलो दूसरा, जब हमने के माने में सका चीज, जब हम लोग मानेंगे टू एक्स प्लस थ्री बराबर जीरो, टू एक्स प्लस थ्री बराबर का जीरो, तो टू एक्स बराबर हो जाएगा माइनस का थ्री और एक्स बराबर हो जाएगा माइनस का थ्री बट्टे टू, यानी क्या हो जाएगा माइनस का थ्री बट्टे टू। अब दूसरा कौन चाहिए माइनस थ्री बटे, कहाँ पे है? देखो ऑप्शन नंबर बी में ही दिया गया माइनस थ्री बटे टू। तो ये तरीका से ऑप्शन नंबर जो बी बटे वो बी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक ना। तो इस तरीके से आपको समझना है, सोचना है, जानना है, परखना है, तब बनाना है। क्लियर। तो देखो बना तो इतना लंबा में, क्लियर, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है, ये क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको सारी चीजों को हम पहले ही कंफर्म करा दे रहे हैं, जिससे कि आपको दिक्कत ना होगा परीक्षा हॉल में। क्लियर हो गई। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि यदि बहुपद तीन टू एक्स का एक गुणनखंड x प्लस वन हो तो बहुपद तीन टू एक्स का एक शून्य का क्या होगा। दो हजार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा था, बताओ जल्दी से जवाब दो तो क्या होगा। अरे यार जब ये कह रहा है कि यदि पी इंटू एक्स का एक गुणखंड x प्लस वन है, x प्लस वन, तो इसको बराबर जीरो कर लो, x बराबर हो जाएगा माइनस का वन, बस आंसर आ गया। माइनस का वन कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए है, सही हो गया। क्या हो गया, माइनस का वन, ऑप्शन ए नंबर। अगला अगला जो क्वेश्चन बटे वो क्वेश्चन हमने क्या कह रहा है कि बहुपद फाइव वाई स्क्वायर माइनस का चौदह वाई प्लस एट के शून्यकों का योग क्या होगा। अब बाबू हम बतौनी है कि योग बताओ होगी, यानी कि अल्फा प्लस बीटा बताओ बा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर बताओ बटे तो सबसे पहले दूसरा मान लिख लिया, तो दूसरा मान क्या यानी कि बी के मान, तो बी के मान में माइनस के चौदह, अब बाटा पहला से भाग दे दिया यानी ए के वैल्यू से, ए के वैल्यू क्या आ जाएगा पाँच, अगर ये प्लस में हुई तो माइनस कर दिया, माइनस हो तो प्लस कर दिया, माइनस में बजाएगा प्लस कर दो, यानी कि चौदह बट्टा पाँच अगर आंसर हो जाए। चौदह बट्टा पाँच कहाँ पे लिखल बा, ऑप्शन नंबर सी में। आ ना तक के सूत्र से बनाओ के चाहता रहता अल्फा प्लस बीटा बराबर बाबू एगो सूत्र होला माइनस बी बटा ए, तो माइनस तो माइनस लगा देते नहीं, बी के वैल्यू जो बटा माइनस का चौदह, ये माइनस का चौदह है, अब बटा ए के वैल्यू पाँच है, अब ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस चौदह बटा पाँच, तो वो तो चौदह बटा पाँच आंसर आई। कोनो तरीका से करबो तो यहाँ पे चौदह बटा पाँच ही आंसर आएगा, ठीक ना। तो आप जिस भी मेथड से बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, कुछ ना कुछ ना बहुत कुछ आपको समझ में आ रहा है। अब आपको ये ऐसा लग रहा होगा कि शायद ये क्लास हम पहले देख लिए होते, शायद मैथ की क्लास पहले देख लिए होते तो हमको ये दिक्कत जो हो रही है आज नहीं होता।
तो अभी भी मौका है, पिछले जितना भी वीडियो सारा वीडियो देख डालो चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि सब्सक्राइब किए फिर आगे से वीडियो मिलेगा तो हम आपको बताते रहेंगे और देते रहेंगे, ठीक है। चलो अगला है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस इलेवन के शून्य के क्या होगा। फिर शून्य पूछा है तो बाबू शून्य के बराबर क्या हो जाए, एक बराबर हमने पहले जीरो कर लेम, एक्स स्क्वायर माइनस इलेवन बराबर हो जाए जीरो। अब ऑटोमेटिक समझ में आता है कि जब एक्स स्क्वायर माइनस इलेवन उसको पक्षांतरित करना पड़ेगा तो पक्षांतरित कीजिए इसको, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा ग्यारह, तो एक्स बराबर हो जाएगा कौन चीज, ये स्क्वायर है तो उसमें रूट चला जाएगा, यानी कि रूट का हो जाएगा ग्यारह। और हमने के सब के जानता नहीं सके जब रूट में कोनो मान होला तो प्लस और मान दोनों में देला, यानी कि प्लस रूट माइनस क्या हो जाएगा, प्लस माइनस वन रूट ग्यारह हो जाएगा, यानी एगो आंसर हो जाए प्लस का रूट ग्यारह और एगो हो जाए माइनस का रूट ग्यारह, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखो डी नंबर जो है वो आपका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं है? बिल्कुल समझ में आ रहा है सर, बिल्कुल ऐसा ही समझ में आना चाहिए। और काफी लाजवाब ये सारी क्वेश्चन है और आपको सोचना समझना है, बहुत बेहतर तरीके से आपको इसको करके चले आना है। चलो अगला जो क्वेश्चन बा वो क्वेश्चन हमने के कह रहा बा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन बटे और कहता कि निम्नलिखित में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग फोर तथा गुणनफल माइनस का फाइव है। यानी कि अगर कहे के मतलब ये बटे और ये कहीं लिख ला कि mantu sir बोल रहे थे कि ये क्वेश्चन जरूर आएगा और ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में तो हम गारंटी नहीं ले सकत कि ये साल आई, लेकिन सब्जेक्टिव में जरूर आई, यानी कि दो नंबर के। ये क्वेश्चन के कहे के मतलब समझ में आता का कह रहल बा? क्वेश्चन कह रहल बा कि द्विघात बहुपद बता द जावना के योगफल दिहल गइल बा, गुणनफल दिहल गइल बा, यानी कह रहा है कुछ यूं ये कि अल्फा प्लस बीटा का मान दे दिया है जो कि चार है और अल्फा इंटू बीटा यानी कि यहाँ पे गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर दे दिया है माइनस का फाइव, क्या है माइनस का फाइव दे दिया है। तो कह रहा है द्विघात बहुपद बताओ, तो एगो सूत्र याद करके रखिए, ई क्वेश्चन बस बहुत आसान बा। द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद बराबर एगो सूत्र होला कि x square minus alpha plus beta into x आ प्लस अल्फा इंटू बीटा। बस अब देखा ध्यान से, एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर रहे दो, माइनस के माइनस अल्फा प्लस बीटा के मान बा चार, तो लिख दो चार into x plus alpha into beta के वैल्यू बटे माइनस का फाइव, लिख दो माइनस का फाइव। बस अब इसको थोड़ा सा ब्रैकेट हटा दो, तो एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर तो माइनस फोर, एक्स तो एक्स प्लस माइनस माइनस फाइव, ठीक ना, यानी कि इसका आंसर आ गया x square minus four x minus five. अब देखो कहाँ पे ऑप्शन है, तो x square minus four x minus five किधर है, तो सर ऑप्शन नंबर बी में है। तो ये इस तरीके से ऑप्शन नंबर जो बी बटे वो बी नंबर तहार सही जवाब हो जाई। और जैसे ही ये तरीका के क्वेश्चन आई तो ना सोचे के बाद ना समझे के बाद फटाफट तरीके से इस तरीके के इस तरीके का क्वेश्चन को आपको जवाब दे करके चले आना है। क्लियर है? चलिए, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कर ले तो काहे कंजूसी करता रहा, लाइक लाइक कर दो फटाफट से, बिल्कुल लाइक कर दियो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक ना, हाँ बिल्कुल। अब ये देखो क्वेश्चन, ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है, तो हमने के बचपन से पढ़ते आवता नहीं सा कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल होला, यही पढ़ते हैं ना हम लोग। क्या पढ़ते हैं कि भाज्य बराबर हम लोग का होता है भाजक गुणे भागफल अब प्लस में होता है शेषफल। तो देखो तो ये ऑप्शन कहाँ दिया गया है, भाजक भाजक गुणे भाज भागफल प्लस शेषफल ऑप्शन नंबर ए में ही दिले बा, तो ए नंबर तहार सही जवाब हो जाई। समझ में आवता? तो ये तरीके से समझे रहे के बटे ताकि कोनो गलती ना होखे, ना तो साल भर के पढ़ाई, दस साल के पढ़ाई एकदम एक पल में बेकार हो जाई, खत्म हो जाई सब। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पी इंटू एक्स बराबर three x square plus x plus one को बहुपद जी इंटू एक्स से यानी कि एक्स प्लस वन से भाग देने पर उसका शेषफल क्या होगा। और ये क्वेश्चन तो जब आवेला एग्जाम में, अच्छा कहीं पे भी, तो स्टूडेंट बड़ी भगता है, अरे सर ये नहीं बनेगा सर। अरे बहुत आसान बा, देखबा ध्यान से तब तो, ध्यान से देखोगे तब तो। कह रहा है क्वेश्चन कि three x x square plus का एक्स प्लस वन और कहता भाग दो पर एक्स प्लस वन से, तो भाग दे दो, तो जे भाग तू अंक वाला देला ना वही इकरो का भाग दो बा। बशर्ते जी थोड़ा सा अंतर क्या है कि इसमें x और y का मान आता है, यानी कि चर वाला मान आवेला। तो बताओ कि x में सबसे पहले देखो, सब छोड़ दो, यहाँ पे x प्लस वन दिया क्या दिया उसको मतलब नहीं है, सबसे पहला अंक देखो क्या है, तो बाबू x दिले बा। अब x में तू ध्यान दो, हेजी का देवल बा तीन एक्स, तो आपको ध्यान इस चीज की देनी है कि x में किस संख्या से हम गुणा करेंगे ताकि तीन एक्स स्क्वायर आ जाए। तो तू कहब कि सर अगर x में हमनी के अगर थ्री एक्स से गुणा कर दी तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाए, वाह क्या गजब यार, आ जाएगा बिल्कुल। तो यह चीज है जी लिख दो बा, कैसे गुणा करे बा, तो हमनी के गुणा करे बा थ्री एक्स से। अब जब x में थ्री एक्स से गुणा करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, हो गया ना। और प्लस में एक और संख्या इसमें यानी कि प्लस वन है, तो प्लस वन से भी आपको थ्री एक्स में गुणा करना पड़ेगा, तो थ्री एक्स में वन से गुणा करेंगे तो फिर मान तो वही आएगा, यानी कि थ्री एक्स आ जाएगा बटा। अब हमने के जानते हैं कि भाग में घटावल जाला, ठीक, वही प्रक्रिया यहाँ पे करना है। यहाँ पे घटाइए तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा, ये प्लस ऊपर है नीचे माइनस है कट जाएगा, या घट जाएगा जीरो, कट जाएगा चाहे घट जाएगा, बात तो वही है। अब चलो यहाँ पे प्लस एक्स है और यहाँ पे माइनस का थ्री एक्स हो गया क्योंकि घट रहा है, ये माइनस में होगा, तो एगो प्लस में बाद नीचे तीन गो माइनस में कगो होई, तो माइनस के दो गो एक्स, यानी कि माइनस का टू एक्स और प्लस ये हो जाएगा वन, क्या हो जाएगा वन, क्योंकि वो उतर जाता है। अब आपको फिर सोचना है कि x में कौना संख्या से हमने के गुणा करी सर ताकि माइनस के दो एक्स आवे। तो अगर तू कहब कि x में अगर हम गुणा करता नहीं माइनस टू एक्स से, तो माइनस टू से, खाली माइनस टू से, खाली माइनस टू से, तो माइनस टू एक्स आ जाए। हाँ बिल्कुल सर, माइनस का टू एक्स आ जाएगा। चलो तो यही चीज यहाँ पे गुणा कर दो किससे, तो यहाँ पे गुणा करना है माइनस टू से, तो x में माइनस टू से गुणा करेंगे हो जाएगा माइनस टू, माइनस टू एक्स और फिर वन में माइनस टू से भी गुणा करे पड़ी तो हो जाएगी माइनस का टू बटे। अब देखो अब हमनी के घटावे के बा तो जब घटाइबा है जी माइनस में बताई प्लस में बदल जाई और है जी माइनस में बताई प्लस में बदल जाई, यानी कि ऊपर वाला माइनस है और नीचे वाला प्लस हो गया तो कट जाएगा या घट जाएगा, जीरो हो गया या कट जाएगा। ऊपर देखो प्लस वन बा और नीचे माइनस दू रोला सब पहले, लेकिन अब हो गया बा प्लस दो, यानी कि हो गया केवल दो तीन, एगो और दूगो तीन गो, यानी कि ये शेषफल आ गया। शेषफल कितना आ गया तीन, और यही आपका राइट जवाब हो जाएगा कि शेषफल हम लोग का तीन आया है। कहाँ पे ऑप्शन है तो सर ऑप्शन नंबर ए में दे बा। और ये तरीके से आतारा क्वेश्चन के बनावे बटे और बड़ा ही शानदार तरीके से आप क्वेश्चन को, किसी भी क्वेश्चन को आप बखूबी और बेहतर तरीके से आप बना सकते हैं, समझा सकते हैं और कहीं पे भी गड़बड़ नहीं होगा, कहीं गड़बड़ ना हुई, ठीक बा। चले के आगे बात करते हैं सामने के। कहता क्वेश्चन की बहुपद पी इंटू एक्स बराबर एक्स क्यूब प्लस वन को एक्स प्लस वन से भाग देने पर शेषफल क्या होगा। बस सिंपल सा वही प्रोसेस करना है। यहाँ पे कह रहा है कि एक्स क्यूब प्लस वन है, भाग देना है सर किससे, तो एक्स प्लस वन से। एजिनियो का करे के बा एक्स प्लस वन से ही भाग देवे के बटे। तो x में बताओ कमना संख्या से गुणा कर ताकि एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब हो जाए, तो सर एक्स एक्स स्क्वायर में अगर हमने के गुणा करी सा तो एक्स क्यूब आ जाएगा। तो x में एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे हो जाएगा एक्स क्यूब, अब प्लस अब वन में भी एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे पड़ी, हाँ सर बिल्कुल, तो हो जाएगा क्या चीज एक्स स्क्वायर, ठीक ना। चलो और यहाँ पे आपका ये हो गया, अब तो गुणा नहीं करना है। अब देखो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, अब ये घटेगा कटेगा तो क्या होगा जीरो शून्य हो जाएगा। अब ये जब माइनस एक्स स्क्वायर है ऊपर तो कुछ है नहीं, तो फिर वही अंक नीचे उतर जाएगा, तो हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, ठीक बा। कुछ नहीं का समझ ले, कुछ नहीं का जाना, तब वो इस तरीके के वीडियो देखा तारा पूरा तरीके से समझ में आ जाए। हो जाएगा चीज माइनस का एक्स स्क्वायर, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, अब ये ऊपर प्लस वन था तो इसको प्लस वन रख देते हैं। अब बतावा कौना संख्या से हमने के मल्टीप्लाई कर लाओ ताकि एक्स स्क्वायर आ जाओ हमने के, ये नहीं कि माइनस एक्स स्क्वायर, तो माइनस एक्स से अगर माइनस एक्स से गुणा कर ली हमने के तो माइनस एक्स स्क्वायर आ जाए, तो हो जाए हमने के माइनस एक्स स्क्वायर और फिर वन में गुणा कर हमने के माइनस एक्स से तो क्या हो जाए एक्स हो जाए बट्टा, अभी प्लस हो जाए और ये प्लस हो जाए, अभी ऊपर माइनस है नीचे प्लस है कट जाएगा। अब फिर क्या बचेगा, अब ये माइनस पहले था लेकिन अब प्लस में हो गया, अब हो गया, गया एक्स, अब प्लस हो गया इसका वन। अब बताओ एक्स प्लस वन दिले बा और एक्स प्लस वन लाई के बटे, तो कौना संख्या से गुणा कर बही जा, तो वन से ही, यानी कि प्लस वन से, तो प्लस वन से करेंगे तो वही आ जाएगा नहीं एक्स प्लस वन आ जाएगा। अब इसे नीचे माइनस और यहाँ पे माइनस, ये कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, यानी क्या बचा जीरो। तो शेषफल क्या आ गया इसका जीरो आ गया। अब देखो तो ऑप्शन कहाँ है सर, ऑप्शन नंबर ए में है, ए नंबर हो गया आपका राइट जवाब।
तो तू यह देखला है एजा कि ऑप्शन नंबर जो हमनी के क्वेश्चन दे रहल बाटे खाली एक्स क्यूब प्लस वन और बनल एक बेर हेतना जगह, ठीक बा, इतना दूर बना है। तो क्वेश्चन को देख करके कहा जाता ना, देखन में छोटा लागे घाव करे गंभीर, उहे हाल बा। देखे में तो एकदम छोट लागल लेकिन बनल एक बेर इजीली, ठीक बा। तो एक इस तरीके से क्वेश्चन से घबराए के नहीं है, आपको एकदम इत्मीनान से बढ़िया से पॉइंट बाई पॉइंट जब चलोगे ऑटोमेटिक आंसर आ जाएगा, कोई घबराने की जरूरत आपको नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन हम सभी का कह रहा है कि यदि x minus one comma four x cube plus three x square minus four x plus k का एक गुणखंड है तो k का मान बता दीजिए। अब देखो इस तरीका के क्वेश्चन देख के तू घबरा गए लोग कि कहीं बनी, तो बहुत आसान बाटे, सबसे आसान क्वेश्चन यही है। देखो ध्यान से, कह रहा है कि यदि x minus one का एक गुणखंड है, यानी कि इसका मतलब हो गया कि x minus one बराबर जीरो, तो x बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी x का वैल्यू आ गई हमने के वन, एक आ गए, ठीक बा। अब चलिए जब x का वैल्यू हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, x का वैल्यू जब वन निकल गया तो यहाँ पे बहुपद हम लोग को दिया गया है four x cube plus three x square minus का फोर एक्स आप प्लस के दिया है, तो के का वैल्यू पूछ रहा है, यही पूछ रहा है ना, क्या पूछ रहा है, के का वैल्यू पूछ रहा है। अब बराबर इसको कर लेते हैं जीरो। अब हम जब x का मान वन निकल गया है तो जहां जहां यहाँ पे x है वहां वहां वन रखेंगे, यानी कि फोर और वन का क्यूब प्लस थ्री वन का square minus four into one और प्लस के अब बराबर जीरो। जहां जहां x रहा वही वही हम वन रख देनी। अब एकरा के सॉल्व कर दे बा, तो चार तो चार और वन के क्यूब करब तो वन प्लस तीन तो तीन और वन के स्क्वायर करब तो वन माइनस फोर में वन से करोगे फोर प्लस के बराबर कितना जीरो। अब देखो चार में वन से गुणा करबा का आ जाई चार, आ प्लस तीन में वन से गुणा करबा का आ जाई तीन, आ माइनस चार के चार आ प्लस के बराबर जीरो। अब देखो प्लस चार बा माइनस चार बा कट गई, बच गई कौन चीज थ्री प्लस के बराबर जीरो। जब थ्री थ्री प्लस के बराबर जीरो है तो के बराबर क्या हो जाएगा माइनस का थ्री, यही होगा ना, माइनस का क्या होगा थ्री, तो माइनस का थ्री ऑप्शन नंबर बाटे हमने के डी नंबर में, तो डी नंबर सही जवाब हो जाएगी। बस ये तरीका से हमने के क्वेश्चन के बना दा बा बखूबी और बेहतर तरीके से, ठीक बा। चलो अगला देखो, अगला क्वेश्चन क्या रहा है हम सभी का कि निम्न बहुपदों में किस बहुपद का एक गुणखंड x प्लस वन है। फिर बात वही है, अब एक का बनाओ के एक दूगो और तरीका बाटे, लेकिन सबसे आसान तरीका बता दी कि कहता कि x प्लस वन है तो बराबर जीरो, यानी x का बराबर क्या हो गया माइनस का वन। अब इसमें ये बात ये चेक करना है कि x का मान जो माइनस वन है तो माइनस वन इसमें कहां पे रखेंगे जिसके बराबर वैल्यू जीरो आ जाएगा, कोई भी मान यहां पे दिया गया है। अब इसमें पुट करना मान, क्लियर।
हाँ बिल्कुल, यहाँ पे हम लोग का मान जो है वह पुट कर रहा है कि कौन सा इसका जवाब होगा। तो आइए हम चेक करते हैं सबसे पहले ऑप्शन नंबर ए की। सब जगह हम क्या करेंगे, x के बदले माइनस का वन रखेंगे। क्या रखेंगे, x का जगह माइनस का वन रखेंगे, ठीक है। चलो तो यहाँ पे हम लोग का कह रहा है ऑप्शन नंबर ए कि x cube plus x square plus x plus one कह रहा है, ठीक ना, बराबर हम लोग को जीरो लाना है, यानी कि जीरो आ जाएगा, समझिए कि ये मान सही है, यानी कि ऑप्शन सही है। तो x का जगह माइनस वन रखो, माइनस वन का क्यूब हो जाएगा प्लस वन माइनस वन का स्क्वायर और प्लस वन माइनस वन और प्लस वन बराबर जीरो। माइनस वन के क्यूब करबा तो माइनस वन के जब तीन बार गुणा करी तो माइनस वन आई, यानी कि minus one plus minus one के दो बार गुणा करोगे तो प्लस का वन आएगा, हो जाएगा वन। फिर प्लस माइनस वन तो प्लस माइनस प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो माइनस अब वन तो वन, अब प्लस यहाँ पे हो गया वन बराबर जीरो। अब देखो ध्यान से, ये माइनस में वन है और ये प्लस में वन है, कट गया। फिर ये माइनस में वन है, ये प्लस में वन है भी कट गया, इसके बराबर क्या आ गया जीरो, बस। यानी कि ये ऑप्शन ही सही है, पहला नंबर ए नंबर जो ऑप्शन है यही सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर। चलो अगले हम प्रश्न की बात करते हैं। अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि बहुपद x square minus k x plus eight के शून्यकों का योग अगर सिक्स है तो के का मान बताइए। अब देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा समझिएगा, क्वेश्चन क्या क्या है, क्वेश्चन है यहाँ पे साइड में लिखो, कह रहा है कि अल्फा प्लस बीटा यानी कि शून्यकों का योग छह दिया है, क्लियर। और यहाँ पे जो बहुपद है वो दिया है एक्स स्क्वायर माइनस का के एक्स प्लस का एट। अब हम लोग यहां से अगर हम बात करें ए का वैल्यू यहाँ पे वन हो जाएगा, बी का वैल्यू माइनस का के हो जाएगा और सी बराबर हो जाएगा हम लोग का एट, यही होता है ना। अब हम लोग को अगर शून्यकों का योग ज्ञात करें, यहां से यहां से ज्ञात करें तो यहां से ज्ञात करें यानी कि alpha plus beta, alpha plus beta बराबर होता है माइनस बी बट्टे ए, क्लियर। तो माइनस बी, तो माइनस तो माइनस लगा देते हैं, बी का वैल्यू यहाँ पे माइनस का के है तो माइनस का के लिख दिए बटा ए, ए का वैल्यू है वन, यहाँ पे लिख दिए वन। अब माइनस माइनस हो गया प्लस, प्लस के, अब बटा हो गया यहाँ पे वन, यानी कि अब के में वन से भाग देंगे हो जाएगा के। यानी कहने का मतलब हो गया कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू जो है वो निकल के आया हम सभी का के, क्या निकल के आया के, अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू क्या निकल के आया के, और अल्फा प्लस बीटा बराबर पहले से दिया था छह, यानी कि हम लोग का के बराबर हो जाएगा छह, बस यही तो हो जाएगा जवाब। तो ऑप्शन देखो कहां पे दिया गया है, तो ऑप्शन देखो यहां पे दिया गया है, ये हो जाएगा आपका छह, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो कुछ नहीं करना था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था और आपका क्वेश्चन ऐसे ही आपको ऑटोमेटिक बन करके रेडी हो जाएगा। अगला देखो, अगला जो क्वेश्चन है बेहद ही खास है, कह रहा है कि यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद x square minus three x plus five के शून्यक हो तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू बता दो। जल्दी से कमेंट करके छाप दो, बता दो कि इसका अल्फा प्लस बीटा का जो मान होगा वो क्या निकल के आएगा। तो देखो Alpha plus beta, alpha plus beta बराबर होता है माइनस बी बटे आ, चाहे दूसरा पद बता पहला पद, आ प्लस हो गया तो माइनस, माइनस हो गया तो प्लस, ये बात हम बतौनी है आगे भी। तो माइनस बी, तो माइनस तो माइनस, बी का वैल्यू है थ्री, आ बट्टा ए, ए का वैल्यू कितना है वन, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस, यानी कि प्लस थ्री बट्टा वन यानी हो जाएगा थ्री, बस क्या हो जाएगा थ्री। तो थ्री देखो कहाँ पे ऑप्शन है, option number sir A number में आपका राइट जवाब हो गया। तो ये तरीका से क्वेश्चन के बनावे के बाटे, समझे के बाटे, और तो आप जाके एको को कोनो भी क्वेश्चन गलती ना होखी। चलो भले कम पढ़ बेहतर पढ़, कम क्वेश्चन बना के आवा लेकिन सही बना के आवा। ऐसा ना कि पूरा क्वेश्चन में बना के चले आवा, पता चले सब में गलती बा, सब में मिस्टेक बा, फिर उसका कोनो फायदा बा ना। अगर पचास गो क्वेश्चन बनावे क्या बटे तो तू तीसे गो क्वेश्चन बनावा, तीस गो लेकिन एकदम सही बना के आवा। पचास को बनाने की क्या जरूरत बटे? सबसे बड़ी गलती करते हो पचास में पचास करोगे, अरे पचास के चक्कर में क्यों पड़े हो, पचास में करोगे पचास के चक्कर में पता चलेगा तीसों को बीसों को सही नहीं होगा। तो कमे पढ़ो कमे बनाओ, लेकिन एकदम इतना बनाओ जबरदस्त ताकि एग्जाम जो चेक कर रहे हैं आपका पेपर ना, उसको सोचना पड़े कि हम नंबर आपका कहां से काटे। क्लियर? अब सिक्का उछल चुका है, हेड भी आपका होगा और टेल भी आपका होगा। अभी तक लाइक नहीं किया, कंजूसी क्या करते हो, जल्दी से पहले लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब आप जरूर कीजिएगा। क्लियर? चलिए, कह रहा है कि द्विघात बहुपद एक x cube plus b x square plus c x plus d की शून्य अगर अल्फा बीटा और गामा हो तो अल्फा बीटा गामा का वैल्यू बता दो। कुछ नहीं करना है, ये तो सिंपल है। अल्फा बीटा गामा, तो अल्फा बीटा गामा का वैल्यू होला सी बटा ए, ये तो सूत्र ही होला, क्या होता है सी बटा ए होता है, बस आपका हो गया। ऑप्शन नंबर आपका ग नंबर यानी कि सी नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है हम सभी का कि द्विघात बहुपद x cube plus three x square plus two x plus one की शून्य अगर अल्फा बीटा गामा हो तो x plus y a alpha plus beta plus gamma बताना है। Alpha plus beta plus gamma, तो एक सूत्र होला हमने के रूल होला माइनस बी बट्टे ए, तो माइनस तो माइनस बी का वैल्यू क्या है तो सर यहाँ पे थ्री है, लिख देंगे थ्री बट्टा वन, वन ए, ए का वैल्यू क्या है वन, यानी कि माइनस थ्री बट्टा वन क्या हो जाएगा माइनस का थ्री। देखो तो माइनस का थ्री कहाँ है, तो सर माइनस का जो थ्री दिया गया है वो ऑप्शन में देखिए ख नंबर में है, बिल्कुल बिल्कुल राइट जवाब आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका ख नंबर हो जाएगा। उसी प्रकार, उसी प्रकार कह रहा है यहाँ पे ध्यान दोगे, कह रहा है कि द्विघात बहुपद a x cube plus b x square plus c x plus d की शून्य अगर अल्फा बीटा गामा हो तो alpha into beta into gamma का मान क्या होगा, यानी कि शून्यकों का गुणनफल क्या होगा त्रिघात बहुपद में, तो शून्यकों का गुणनफल होता है माइनस का डी बट्टे ए, क्या होता है माइनस का डी बट्टे ए, ऑप्शन नंबर हो जाएगा घ नंबर यानी कि डी नंबर। ये तरीका से हमने के पचास को क्वेश्चन जाननी सा समझनी सा। अब आइए इसको बताते हैं पहले इसका पीडीएफ कहां पे मिलेगा, ठीक है ना, या objective subjective PDF model paper और व्हाट्सएप ग्रुप में कैसे जुड़िएगा ये भी आपको हम बता देते हैं। जुड़ जाइए और टेलीग्राम से भी आप जुड़िए और बेहतर से बेहतर तैयारी कीजिए और सभी बच्चों को बताइए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ठीक ना। तो ध्यान दीजिए, पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए और objective, subjective, model paper, online test देने के लिए सब कुछ और व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, गूगल को क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और गूगल क्रोम ब्राउजर में आपको सर्च करना है डीएलएस एजुकेशन जो चैनल का नाम है। जैसा ही आप सर्च करिएगा आपके सामने आएगा dls education official. आप ध्यान से समझिए, इस पर आपको क्लिक करना होगा। आपको एक ऐप भी बताते हैं जिससे आपकी बेहतर तैयारी हो जाएगी। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पे आप test, objective, subjective, model paper सब कुछ यहाँ पे जो है आसानी से मिल जाएगा। थोड़ा सा जैसे ही इसमें नीचे जाइएगा तो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा। आप इस पर क्लिक करके आप व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए। जितना जल्दी हो सकता है आप सभी लोग जुड़ जाइए, ठीक ना।
उसके बाद से इसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल देते हैं व्हाट्सएप ग्रुप का, वैसे यहाँ पे आकर के आप जरूर जुड़िएगा, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पे objective, subjective, model paper, online test, PDF, notes, यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएगा। आपको यहाँ पे टॉपर का कॉपी भी, यानी कि जो टॉपर लिखे थे किस तरीके से एग्जाम में कॉपी लिखना है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब जैसा स्क्रॉल करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे टॉपर का कॉपी यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सारी चीजें ऑब्जेक्टिव से चैप्टर वाइज और हर चीज मिलेगा जो आपके एग्जाम में सीधे पूछा जाएगा। ये आपको यहाँ से आकर के सर्च करके देखते रहना है, पढ़ते रहना है। दूसरी चीज आपको एक ऐप बताते हैं,
इसके लिए ऐप को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर में आ जाना है।
प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आप
करना है डीएलएस एजुकेशन जो चैनल का नाम है। जैसे आप सर्च करिएगा उसके बाद से रिजल्ट वगैरह सब कुछ यहीं पे आपको मिलेगा, तो डाउनलोड कर लीजिए, सबको बता दीजिए। आप जैसे ही सर्च कीजिएगा आपके सामने आएगा dls education official, इसे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। मेरे फोन में ये इंस्टॉल है इसलिए ऐसा ही ओपन लिख रहा है, तो आपको ओपन पे क्लिक करना है। क्लियर? चलिए अब जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पे देखिए objective, subjective, model paper, online test, Bihar board result, news जो भी है वो यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक ना। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट यहाँ से भी वेबसाइट पे पहुंच सकते हैं और आपको यहाँ पे सारी चीजें मिल जाएगी, ठीक ना। और व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम में भी आप जुड़िए और बेहतर तैयारी कीजिए। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए डीएलएस एजुकेशन, ज्वाइन हो जाइए और इस तरीके से अपना बेहतर तैयार कीजिए। कोई दिक्कत है आप हमें कमेंट करके बता दीजिए। फिर मिलते हैं इस तरह कमाल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर कीजिएगा।